हेलो दोस्तों, मैं हूं अतुल कुमार मसोतिया और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल let's crack TET. और let's crack TET के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, नोटिफिकेशन में आपको ये सौगात के नाम से मिल गया होगा, जिसमें मैं आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन देने वाला हूं before the examination of PET, यानी जो उत्तर प्रदेश में प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट प्रारंभिक अर्हता परीक्षा होने जा रही है 24 अगस्त को, उसमें ये मैं कहूंगा रामबाण क्लास होगी। टॉप हंड्रेड पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। मुझे उम्मीद है कि आपके एग्जाम में इन क्वेश्चन में से एज it is रखे मिलेंगे। देखते हैं कितने बच्चे इसको एंजॉय करते हैं इस सेशन को। Indian Polity आपकी ये पांच बजे से लाइव क्लास आपकी हो रही है। टॉप हंड्रेड क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। UP triple S C Uttar Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड पेट स्पेशल की क्लास है। पेपर देने से पहले जरूर देख लें, क्योंकि इस क्लास में होगा कुछ अलग। तो बढ़े दोस्तों, चलिए समय को बर्बाद नहीं करेंगे, क्योंकि ना समय आपके पास है ना मेरे पास है। बढ़ते हैं आगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की आयु प्राप्त करने पर सेवानिवृत्त होती है। बताओ कितनी आयु होने पर वो सेवानिवृत्त होते हैं? उच्च न्यायालय में या उच्चतम न्यायालय में, उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीश की जो आयु प्राप्त करने पर सेवानिवृत्त होते हैं, कितनी आयु होने पर उनको सेवानिवृत्त किया जाता है? पैंसठ साल, बासठ साल, अड़सठ साल या सत्तर साल? दोस्तों फटाफट आंसर करेगा, बहुत तेजी से इसको लेकर चलेंगे। मेरा वादा है आपसे, मैं दो घंटे के अंदर मैं आपको हंड्रेड क्वेश्चन कवर कराने का प्रयास करूंगा। एन के यादव जी सिक्सटी फाइव बिल्कुल सही आंसर है, बहुत बढ़िया भी, क्या बात है, गजब की एंट्री की है एन के यादव जी, welcome है आपके अपने चैनल let's crack TET में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अच्छा अच्छा अच्छा, ये अब मैं कुछ आपके लिए, ये इसमें गलत लिखा हुआ है। भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? Patanjali Shastri, H J Kania, S R Das या चंद महाजनी? बताओ, भारत के प्रथम, भारत के पहले या प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? Patanjali Shastri, H J Kania, S R Das या चंद महाजनी? कौन थे? फटाफट आंसर करें, जल्दी से शेयर करिएगा सेशन को और सभी बच्चों को जोड़ने का काम करिएगा। आपके अपने अतुल सर आपके अपने let's crack TET channel पर एक बार फिर से उपस्थित हो चुके हैं, आ चुके हैं। आंसर आपके सामने हम लोग शेयर कर रहे हैं। आंसर है इसका H J Kania. H J Kania थे जो भारत के अंदर सबसे पहले मुख्य न्यायाधीश बनने का जिनको श्रेय जाता है। अगर मैं बात करूं भारत के अंदर सबसे पहले अंग्रेजी कार्यकाल के दौरान सन सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में, सन सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में एक उच्च न्यायालय का निर्माण किया गया था।
उच्च न्यायालय। अंग्रेजी कार्यकाल के दौरान यानी ब्रिटिश शासन के दौरान सबसे पहले एक एक्ट आता है बच्चों, कौन सा? सन सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का एक्ट, सन सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट। और इसी के द्वारा सन सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कलकत्ता के अंतर्गत, कलकत्ता जो कि भारत की पहली राजधानी हुआ करती थी, इसके अंदर एक उच्चतम न्यायालय का, उच्च, उच्च न्यायालय का निर्माण किया जाता है भारत के लोगों और कंपनी के द्वारा, जो ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई थी उनके ऊपर क्या चलाने के लिए, मुकदमा चलाने के लिए। चलिए ज्यादा समय नहीं लेंगे, एच एस कानिया के बारे में थोड़ा सा जानने का प्रयास करेंगे। ये है the first chief justice of India Hiralal Jaikishan Das Kania. माननीय सर हरिलाल जयकिंद दास कानिया चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्रता के बाद भारत के सर्वोच्च, भारत के सर्वोच्च यानी सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनने का काम करें। अब आप कहोगे सर चौदह अगस्त कैसे हो जाएगा, चौदह अगस्त कैसे होगा, पंद्रह अगस्त को तो भारत देश आजाद हुआ। भाई मेरी बात समझिएगा, चौदह अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा होता है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश का, देश को आजादी की प्राप्ति हो जाती है पूर्ण रूप से। लेकिन इनका डिसीजन ये ले लिया गया था कि ये जो होंगे भारत के अंदर जो मुख्य न्यायाधीश होंगे उच्चतम न्यायालय के, चूंकि पहले ही उच्चतम न्यायालय बन चुका था। बहुत बढ़िया, बी आंसर एन के यादव बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं। पढ़ते आगे, भारतीय संविधान में संशोधन की कुल संख्या कितनी है, मतलब अब तक कितने अमेंडमेंट किए जा चुके हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, वो आपको बताना है। जल्दी से बताएं, सेशन को करें शेयर अपने सभी मित्रों के पास। आओ देखें जरा किसमें कितना है दम। ये वक्त की फिसलन है, तुम यूं फिसल जाओगे, आएगा हवा का झोंका तुम झोंके में बह जाओगे। रुको सोचो समझो कि तुम्हें जाना किधर है, एक समय ऐसा आएगा तुम किनारा नहीं ढूंढ पाओगे। दोस्तों ये समय भटकने का नहीं है, ये समय फिसलने का नहीं है, ये समय बिल्कुल मन से आपकी पढ़ाई करने का है, आपको सफलता प्राप्त करने का है। आंसर कर रहे हैं आप सभी लोग, बहुत बढ़िया। भारतीय संविधान में संशोधन की कुल संख्या कितनी है? भाई वाह वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया। देखो इसमें आंसर करोगे, देखते कितने बच्चे इसका आंसर करते हैं। पहले मैं आप लोगों के इसके आंसर देख लेता हूं। सर आंसर 101, 101, कुछ लोग कह रहे हैं सर आंसर 101 सी आंसर होगा। कोई बात नहीं, सभी आप लोग देखिए, आप लोग जो भी हमें लाइव देख रहे हैं वो आंसर देते समय घबराए ना, बिल्कुल भी घबराहट आपके चेहरे पर, आपके चेहरे पर न रत्ती सी भी मैं सिक्र देखना अच्छा नहीं समझूंगा, ठीक है। तो भाई जितने लोगों ने आंसर दिया है 101, उनका आंसर बड़े दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि गलत है। हालांकि बताएं वर्तमान में एक और संशोधन इसमें बढ़ गया, क्वेश्चन थोड़ा पहले का है, लेकिन आंसर इसमें आएगा 123।
123 is the right answer. Okay, 123 is the right answer of the question number three. ठीक है, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग, स्वागत है आपका, वेलकम है। देखिए, भारतीय संविधान में समय समय पर जरूरत के हिसाब से संशोधन होते रहे, ये आपको जानकारी है। अब तक 104 हो चुके हैं, लेकिन इसमें क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा पीछे का पूछा है। हाँ, कौन कौन जुड़ चुके हैं? तृप्ति गौर जी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, एन के यादव जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और मिथिलेश सिंह जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गुड इवनिंग जी मिथिलेश जी, स्वागत है आपका। भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, दिल्ली, दमन और दीव और जम्मू, जम्मू और कश्मीर। बताओ भाई, भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? ये आप लोग आंसर करेंगे। भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लद्दाख, दिल्ली, दमन और दीव, जम्मू और कश्मीर। आओ देखें जरा किसमें कितना है दम, जम के रखना कदम ओ मेरे साथियां। अरे वाह, क्या बात है। आंसर करें सर, दिल्ली होगा, दिल्ली होगा, दिल्ली होगा। भैया मेरी बात समझो, जब आप दिल्ली को भारत के नक्शे में देखते हो तो दिल्ली ऐसे मानो एक मकान में बैठी हुई छोटी सी बिल्ली लगती है, बहुत छोटी सी। लेकिन उससे बड़े बड़े आप लोग देखोगे कहां पर, देखिए जम्मू कश्मीर को तो हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे, मैं आपको बताऊं, क्योंकि वर्तमान में इसको बिल्कुल परिवर्तित कर दिया है। लद्दाख वाले जो हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। और एक बात आपको बता दूं एडिशनल जानकारी के तौर पे, लद्दाख में ही सबसे कम तापमान होता है, माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तक तापमान पहुंच जाता है लद्दाख के क्षेत्र में। ठीक है, नहीं दिल्ली नहीं है बच्चों, दिल्ली नहीं है। ठीक है, लद्दाख कहां पड़ता है? ये आपका पीओके वाला क्षेत्र है। ये कौन सा है? पीओके वाला क्षेत्र है, जिसको पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर यानी पाकिस्तान के द्वारा ऑक्यूपाइड किया गया एक कश्मीर का हिस्सा है। तो देखिए कश्मीर यहां तक, जम्मू एंड कश्मीर यहां तक आपका हो गया, लेकिन इससे बड़ा आपका कौन हो गया? लद्दाख हो गया। लद्दाख हुआ नहीं हुआ? तो Ladakh is the right answer. Have you got it? Okay, चलते हैं आगे। संसद के निचले सदन में सीटों की कुल संख्या है। संसद के निचले सदन में सीटों की कुल संख्या कितनी है ये आप लोग बताएंगे पूरी शिद्दत के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ, पूरे जोश के साथ। बताओ भाई, 545, 565, 530, 552। सीटों की कुल संख्या कितनी है निचले सदन में? अब निचला सदन होता कौन सा है, पहले आप लोग आंसर करो, उसके बाद मैं आप लोगों को इस निचले सदन के बारे में जानकारी देना उचित समझूंगा। ठीक है, देखो भाई, निचला सदन जो होता है, वो कहते हैं आप भारत में लोकसभा को। किसको कहते हैं? लोकसभा को। और जो उच्च सदन होगा, उच्च सदन, वो आपका राज्यसभा होगा। इस लोकसभा को ही हम लोकप्रिय सदन भी कहते हैं। लोकप्रिय सदन भी कहा जाता है इसको, ठीक है? तो लोकसभा में कुल संख्या जो मानी गई है वो 545 है। 545 है। अगर ये पूछ ले इसकी अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, कितनी हो सकती है, ऐसे करके पूछ ले तो आंसर होगा पाँच सौ बावन। आंसर कौन सा होगा? आंसर होगा पाँच सौ बावन, यानी डी आंसर होगा अगर ऐसे करके पूछे। ठीक है भाई, चले आगे, बहुत बढ़िया, ए ए ए वेरी गुड। चलिए, संसद के उच्च सदन में सीटों की कुल संख्या कितनी है? बताओ भाई, संसद का उच्च सदन यानी किसके बारे में बात की जा रही है? राज्यसभा के बारे में बात की जा रही है। किसके बारे में बात की जा रही है? राज्यसभा। और राज्यसभा भारत के राजनीतिक क्षेत्र में देखा जाए तो एक कैसा सदन है? एक स्थायी सदन है। स्थायी सदन का मतलब है ये कभी भंग नहीं होता, अर्थात राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता। हाँ, इतना जरूर है इसके एक बटा दो सदस्य प्रत्येक दो वर्ष में क्या कर जाते हैं? सेवानिवृत्त होते हैं। ठीक है, जब एक को देखा जाए तो कितना एक सदस्य है कितने वर्ष के लिए रहता है? छह वर्ष के लिए। तो राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष होता है, राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता, अर्थात वो एक स्थायी सदन मानी जाती है। आंसर होगा 250, बिल्कुल सही आंसर है। संसद के उच्च सदनों की कुल संख्या 250। लेकिन अगर यहां पर 245 दिया होता तो आंसर होता 245, 215 नहीं है जितेंद्र कुमार जी, 215 आंसर गलत है। बढ़ते हैं आगे। लोकसभा का पहला सत्र कब आयोजित किया गया था? 15 अगस्त 1950 को, 15 अगस्त उन्नीस सौ बावन को, 13 मई उन्नीस सौ बावन को या 12 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को? लोकसभा का पहला सत्र कब आयोजित किया गया था? बताओ भाई क्या होगा इसका राइट आंसर। जल्दी से आंसर करो, सेशन को बढ़ाओ भी, अपने सभी मित्र सभी सखी सहेलियों को जोड़ने का काम करो जो आपके जरूरतमंद व्यक्ति हैं, जो आपके साथी हैं, जो चाहते हैं कि अच्छी सी क्लास आपको मिले बिना किसी देरी के और बिना किसी पैसे के। ठीक है, हाँ एन के यादव जी आपने 250 करा, वेरी गुड, बहुत अच्छा आंसर है।
आपने 250 करा, अच्छा आंसर है, इसका आंसर करो। लोकसभा का जो पहला सत्र आयोजित किया गया था वो कब किया गया था? लोकसभा का पहला सत्र, चलो मैं बता देता हूं। लोकसभा का पहला सत्र सन उन्नीस सौ बावन तेरह मई को किया गया था, तेरह मई सन उन्नीस सौ बावन को। और देखो लोकसभा के जो आम चुनाव हुए थे, लोकसभा के आम चुनाव अगर आपसे पूछ ले तो वो हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन में, लेकिन इनका जो रिजल्ट आया था वो उन्नीस सौ बावन में आया था। पार्टी कौन सी जीत कर उभर कर आई थी? कांग्रेस पार्टी। कांग्रेस पार्टी का जन्म कब हुआ? अठारह सौ पिचासी। ठीक है, इज इट सफिशिएंट? चलिए C option will be the right answer. चलिए, लोकसभा के प्रथम वक्ता कौन थे? जीवी मावलंकर, एम ए, बताइए, एम ए अयंगारी, राजेंद्र प्रसाद, उपरोक्त में से कोई नहीं। लोकसभा के प्रथम वक्ता यानी स्पीकर, इतना वर्तमान में इसको मोस्ट प्रोबेबली किस रूप में जानते हैं? लोकसभा स्पीकर कहा जाता है। अगर पूछ ले प्रथम महिला, प्रथम महिला तो जगजीवन राम जी की लड़की कौन? मीरा कुमार। मीरा कुमार प्रथम लोकसभा स्पीकर रही हैं। तो आंसर होगा जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर को सबसे पहले लोकसभा का स्पीकर के रूप में मनाया गया था। बहुत बढ़िया मिथिलेश सिंह जी, आपका भी आंसर ये है। अजय राज जी, आपका भी आंसर है। सभी बच्चों ने आंसर बहुत बढ़िया करा है, खुशी होती है। चलिए, ये थे जीवी मावलंकर जी, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, कॉपी वाले बाबा जी। चलो, लोकसभा के सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले स्पीकर हैं सोमनाथ चटर्जी, पी एस संगमा, बलराम जाखड़ी या के एस हेगड़े। जल्दी से बताओ भाई, इसमें क्या होगा इसका राइट आंसर? लोकसभा के, लोकसभा के सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले स्पीकर कौन थे? फटाफट आंसर करो, शेयर करो जल्दी से। मीरा कुमार बिल्कुल सही आंसर है, लिख रहे हैं मिथिलेश सिंह जी, बिल्कुल अच्छा आंसर आपका मीरा कुमार, इसका आंसर करें। <coughs> सॉरी, फटाफट शेयर करेगा सेशन को। अजय राज जी करें, नाइन का सी आंसर होगा, बाकी सब लोग भी आंसर करें और सेशन को करते रहें शेयर। लोकसभा के सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले स्पीकर कौन थे? सोमनाथ चटर्जी, पी एस संगमा, बलराम जाखड़ी, के एस हेगड़े।
बहुत बढ़िया, सभी लोगों का बढ़िया आंसर आ रहा है Balram Jakhari. Balram Jakhari is the right answer. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लोकसभा में एक वर्ष में कितने सत्र आयोजित किए जाते हैं? लोकसभा में, लोकसभा में एक बार एक साल में कितने सत्र आयोजित किए जाते हैं? उनका वो कितने हैं? चार है, तीन है, दो है या पांच है? बताओ। शिवदत्त जी हमसे जुड़ चुके हैं। शिवदत्त जी वेलकम है आपके अपनी क्लास लेट्स क्रैक टीटी में, और मैं अतुल कुमार मसोतिया आप सभी नए पुराने स्टूडेंटों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, खैर मकदम करता हूं। आप खुश रहें, आबाद रहें, बहनों की रक्षा करें, रक्षाबंधन आपका पास है। और बहनों, बहनों से भी गुजारिश की जाती है कि भाइयों के बारे में अच्छा सोचें, उनके हर सुख दुख में साथ दें, उनके आंसुओं को पोंछने का काम करें। और भाई तो खैर हर समय बहन के साथ होगा ही, अगर वास्तव में बहन माना है, क्योंकि मानने से सब कुछ है, ना मानने के लिए वालों के लिए कुछ नहीं। एन के यादव जी टेन का डी आंसर, टेन का डी आप लोग कर रहे हैं, पांच दो तीन चार, बहुत बढ़िया। कुछ लोग कह रहे हैं सर दो होगा, ओके, तो जितने जितने लोगों ने आंसर करा दो उनका भी आंसर गलत, जितने लोगों ने आंसर करा पांच उनका भी आंसर गलत। लोकसभा में सत्र होते हैं केवल तीन, लोकसभा में केवल तीन सत्र होते हैं, दो सत्र नहीं होते। देखो संसद के सत्र के संबंध में संविधान के अनुच्छेद पिचासी में इसका दिया गया है। संसद के किसी सत्र को बुलाने की शक्ति सरकार के पास है और इस पर निर्णय संसदीय मामलों की कैबिनेट समिति द्वारा लिया जाता है, जिसे राष्ट्रपति द्वारा औपचारिक रूप दिया जाता है। भारत में कोई निश्चित संसदीय कैलेंडर तो नहीं है, लेकिन संसद के एक वर्ष में तीन सत्र होते हैं। और संसद किसमें काम करती है, ज्यादातर किसमें काम करती है, लोकसभा के आधार पर। ठीक है, चलिए ये आप लोग और पढ़ सकते हैं कि सबसे लंबा बजट सत्र जनवरी के अंत में शुरू होता है और अप्रैल के अंत तक और मई के पहले सप्ताह तक हो जाता है। ये पूरी डिटेल आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगी, इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए कुछ एक्स्ट्रा देने का काम किया है। चलिए, किस राज्य में दोनों सदनों में सबसे अधिक प्रतिनिधि हैं, बताओ भाई। इसको तो बहुत अच्छा सा आंसर देंगे सभी लोग, दे देंगे। इट्स वेरी इजी क्वेश्चन, और मैं अगर अपने रूरल लैंग्वेज के तरीके से कहूं तो इट्स वेरी टुच्ची क्वेश्चन। सतीश प्रीति जी गुड इवनिंग जी, स्वागत है आपका, वेलकम है। चलिए, किस राज्य में दोनों सदनों में सबसे अधिक प्रतिनिधि होते हैं? तो आंसर आपका उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल। जल्दी शेयर करें, चलिए बहुत बढ़िया भाई, आंसर होगा उत्तर का प्रदेश, उत्तर का प्रदेश। अगर मैं बात करूं 24 जनवरी सन 1950 को उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश नाम मिला, इसीलिए 24 जनवरी को ही उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया जाता है। क्या माना जाता है? उत्तर प्रदेश को 24 जनवरी का स्थापना दिवस माना जाता है। इससे पूर्व इसको संयुक्त प्रांत कहा जाता था।
संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था, यानी यूनाइटेड प्रोविंस, यूनाइटेड प्रोविंस यानी शॉर्ट में तब भी ये यूपी ही हुआ करता था। शॉर्ट फॉर्म में तब भी क्या हुआ करता था? यूपी ही हुआ करता था दोस्तों। तो आंसर आपका उत्तर प्रदेश। योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? जेएल नेहरू, बताइए, JL Nehru, CM Trivedi, Ashok Mehta, Gulzari Lal Nanda. Answer करें जल्दी से। सुमन दुबे जी गुड, गुड इवनिंग, देरी से आ रहे हो, जो कंटिन्यू पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको देरी से नहीं आना है। आंसर करें जल्दी। देर न हो जाए कहीं, देर न हो जाए। योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे आपके? गुलजारी लाल नंदा। कौन थे भाई? गुलजारी लाल नंदा। तो गुलजारी लाल नंदा जी भारत के प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे। तो नंदा जी 1950 उन्नीस सौ इक्यानवे में जब चुनाव हुए, उन्नीस सौ बावन तिरपन और उन्नीस सौ साठ उन्नीस सौ तिरसठ में भारत के योजना आयोग के उपाध्यक्ष रहे हैं। अभी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना है कि योजना आयोग के स्थान पर एक नया आयोग बनाया गया है, उसका नाम क्या है, जल्दी से बताओ और नए क्वेश्चन का आंसर करो। इस क्वेश्चन का जल्दी से फटाफट आंसर करो आप। भाई आ गया अब आप सभी लोगों का आंसर। मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने आंसर कर दिया होगा और बहुत अच्छे तरीके से आप लोग आंसर कर रहे हैं। बढ़ो मैं आगे। चलिए भाई, भारत में उच्च न्यायालयों की कुल संख्या कितनी है? बत्तीस है, चौबीस है, पच्चीस है, सत्ताईस है। बताओ जल्दी से भाई, भारत में उच्च न्यायालयों की कितनी संख्या है? उच्च न्यायालय। और दोस्तों एक बात आपको बता दूं, जो उच्च न्यायालय है इसको भारतीय संविधान के अनुच्छेद 226 के तहत, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 226 के तहत जो हमारे मौलिक अधिकार होते हैं, कौन से मौलिक अधिकार, उनमें सुनवाई करने का अधिकार प्राप्त है। आंसर होगा आपका 25। आंसर क्या होगा? 25। ठीक है, टेक्निकल टीम एक बार ध्यान दें, कमेंट्स हो नहीं हो रहे हैं। चलो आ जाएंगे। नीति आयोग, बहुत बढ़िया, अच्छा आंसर करा। किसने करा? एन के यादव जी ने।
बिल्कुल सही, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग बना दिया गया। नीति आयोग एक थिंक टैंक के तौर पे काम करता है, ठीक है? भारत में कुल 25 उच्च न्यायालय हैं और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश की आयु 60 वर्ष तक। कितनी? <clears throat> 60 वर्ष तक। चलो इसको तो आप पढ़ लेना, बाद में तो मिल जाएगा। भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय कौन सा है? बताओ जल्दी से भाई, अब इसका आंसर गलत नहीं होना चाहिए। भारत का सबसे पहला उच्च न्यायालय कौन सा है? भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय, भारत का सबसे पहला उच्च न्यायालय आपका होगा कलकत्ता, क्योंकि कलकत्ता यह है, कलकत्ता ही। एक बात आपको जानकारी दे दूँ कि जो कलकत्ता है, जिसको वर्तमान में क्या कहा जाता है, कोलकाता, ये देश की प्रथम राजधानी थी, देश की प्रथम राजधानी हुआ करती थी। ये गुरुजी दिल्ली कब बनी फिर? दिल्ली बनी 1911 में, 1911 में राजा जॉर्ज पंचम के नाम पर, मतलब आगमन पर एक दिल्ली दरबार सजा था और इसमें दिल्ली को राजधानी घोषित कर दिया गया। ठीक है, बहुत बढ़िया, मुझे कमेंट दिखने लगेंगे, कर दिया है, बहुत बढ़िया। 1912 नहीं है, 1912 कौन लिख रहा है? 1912 नहीं है, 1911 है, 1911 में। ठीक है, तो आंसर होगा आपका कलकत्ता। और कलकत्ता को ही पहले तो अंग्रेजी सरकार ने सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में बनाया था, लेकिन तब भारत के कब्जे में कर मैं बात करूं उसके बाद अठारह सौ बयासी में इसको बनाया गया। चलिए, तो कलकत्ता उच्च न्यायालय भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय है। इसका क्षेत्र अधिकार पश्चिम बंगाल तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। और कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना 1 जुलाई सन अठारह सौ बासठ, मैंने क्या गलत बता दिया क्या? क्या है? हाँ, राज्यों की दृष्टि से किस, किस उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार सबसे बड़ा है? बताओ भाई, राज्यों की दृष्टि से किस न्याय, किस उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार सबसे बड़ा है? मतलब जिसके क्षेत्र में ज्यादातर क्षेत्र आ रहा हो उसको बताओ आप। हाँ हाँ, बिल्कुल सही कहा सुमन दुबे जी, पहली बार राष्ट्रगान वहां पर गाया गया। और राष्ट्रगान के, मुझे बताओ राष्ट्रगान के लेखक का नाम आप लोग बता दीजिएगा। राष्ट्रगान, हाँ, उसके लिए हम सॉरी, I am really sorry, ठीक है, हो जाता कभी कभी। राज्यों की दृष्टि से किस उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार सबसे बड़ा है? गुवाहाटी उच्च न्यायालय, दिल्ली उच्च न्यायालय, मद्रास उच्च न्यायालय या पटना उच्च न्यायालय?
बी आंसर सर जी 15 का बी होगा। नहीं भाई 15 का बी नहीं है, इसका क्षेत्र बड़ा नहीं है, क्षेत्र बड़ा है गुवाहाटी उच्च न्यायालय का। क्षेत्र अधिकार जो है गुवाहाटी उच्च न्यायालय का इसमें सबसे बड़ा क्षेत्र अधिकार है। क्या एन के यादव जी 1912 आंसर नहीं है? प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। 1911 में जॉर्ज पंचम के आगमन पर दिल्ली में दरबार सजता है। 1907 में जो बंगाल, 1905 में जो बंगाल विभाजन हुआ था और 1907 में जब कांग्रेस का विभाजन हो चुका था नरम दल और गरम दल में, वो 1907 का विभाजन 1911 में उनका सुलह हो जाता है और एक बहुत बड़ा दरबार सजता है। दिल्ली से मतलब कोलकाता से राजधानी को दिल्ली लाया जाता है। ये 1911 की ही घटना है। ठीक है, समझ बात आई। रविंद्रनाथ टैगोर, ओ बिल्कुल सही है। देखिए रविंद्रनाथ टैगोर जी, रवि आर एन टैगोर की बात करें, आर एन टी लिख रहा हूं, ठीक है। आर एन टी जो है रविंद्रनाथ टैगोर, इन्होंने एक तो भारत और एक बांग्लादेश, ये दोनों देशों का संविधान इन्होंने लिखा। अब आप कहेंगे सर ऐसे कैसे हो गया, बांग्लादेश वाले हमसे क्यों संविधान, आपका राष्ट्रगान क्यों, सॉरी संविधान नहीं राष्ट्रगान हो, मैं बार बार गलत बोल रहा हूं सर। दोनों देशों का राष्ट्रगान इन्होंने लिखा, तो राष्ट्रगान बांग्लादेश के हमसे क्यों लिखवाएंगे? सही बात है, ऐसा लिखवाएंगे क्योंकि बांग्लादेश पहले भारत का अंग हुआ करता था। बांग्लादेश भारत का अंग हुआ करता था। सन 1905 में बंगाल बंग भंग, आपने सुना होगा, बंग भंग की घटना हुई, मतलब बंगाल का विभाजन हो गया, पूर्वी बंगाल और पश्चिम बंगाल। पूर्वी बंगाल आपका बांग्लादेश, पश्चिम बंगाल आपका वर्तमान में पश्चिम बंगाल जिसमें ममता बनर्जी वर्तमान में सीएम है। तो बांग्लादेश को पूर्वी पाकिस्तान कहा जाने लगा। अब पाकिस्तान कहता था कि यह हमारा हिस्सा है, भारत इसके पक्ष में था, जबकि खुद बांग्लादेशी भी नहीं चाहते थे कि हम पाकिस्तान के अंडर में जाएं। तो सन 1971 में इसको आजाद कराया और सन 1971 में एक अलग देश दे दिया बांग्लादेश, क्योंकि यह बांग्ला भाषा का बोलने वालों की सबसे ज्यादा संख्या थी, इसलिए इसको नया नाम दिया गया बांग्लादेश। ठीक है, पूर्वी बंगाल था, बिल्कुल सही कहा सुमन दुबे जी आपने। तो आंसर क्या होगा भैया, गुवाहाटी इसमें बिल्कुल करेक्ट है। विश्व का दूसरे सबसे बड़ा न्यायिक परिसर उच्च न्यायालय है, बताओ इसमें, बताओ कौन सा है। हाँ देखो एक बात आपको बताएं, जो राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय गान। एक्चुअल में जो राष्ट्रीय गान बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय गान है ना, वो बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान नहीं था, वो एक गीत था जो बांग्ला भाषा में लिखा हुआ था रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा, जिसका, जिस गीत को कहा जाता था हमार सोनार बांग्ला, मतलब बंगाली क्षेत्र के लिए गाया गया था। क्या था भाई? हमार सोनार बांग्ला, हमार सोनार बांग्ला के नाम से वो गीत लिखा गया था, लेकिन बाद में उसको, अ, बांग्लादेशियों ने उसको अपना राष्ट्रगान के रूप में स्वीकार कर लिया। और सबसे लंबा है, ज्यादा सबसे लंबा है भाई, ठीक है, बहुत बढ़िया। सभी लोग आंसर कर रहे हैं कंटिन्यू। हाँ सर बिल्कुल, हाँ बिल्कुल ठीक है सर, करता हूँ। हाँ आ गया, ओके ओके। चलिए, तो जितने बच्चों ने आंसर करा है मद्रास उच्च न्यायालय, उनका बिल्कुल सही आंसर है। और एक चीज आपको बताऊं, ये मद्रास, मुंबई और कोलकाता, ये अंग्रेजी क्षेत्र की, मतलब अंग्रेजी प्रेसिडेंसी हुआ करती थी भाई। अंग्रेजों ने इनको अपनी प्रेसिडेंसी बनाया और इन तीनों के लिए सन 1773 ईस्वी में, इन तीनों के लिए सन 1773 ईस्वी में एक गवर्नर बनाया, एक गवर्नर जनरल बनाया, और इस गवर्नर जनरल का नाम था वॉरेन हेस्टिंग। वॉरेन, ये तो गलत शायद लिख दिया मैंने, वॉरेन हेस्टिंग। वॉरेन हेस्टिंग को इसको गवर्नर जनरल बनाया गया। तो भारत का सबसे पहला, अगर आपसे पूछ ले भारत का सबसे पहला प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो वॉरेन हेस्टिंग था, सन 1773 ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से। बढ़ो आगे, ये कहां दे दिया उसका दे, यहां आना था। जब भारत में पहला आम चुनाव हुआ, बताओ कब हुआ भाई? 1950, 1951, 1952 या 1955? भारत में पहला आम चुनाव कब हुआ?
क्या पूछ रहे हैं, किससे पूछा जा रहा है? 1905 के बंग भंग विभाजन से प्रेरित होकर लिखा। हाँ, 1905 में जब बंगाल का विभाजन हो चुका था, फिर इतिहास में पहुंच जाऊंगा तो मैं नहीं चाहता कि इतिहास की चीजों को मतलब इसको थोड़ा सा इधर कर दूं, ठीक है, फैन की हवा अच्छे से आ सकते हो। आए मेरे पास। सी आंसर 17 का आप लोग कर रहे हो, देखते हैं क्या होगा इसका सी आंसर। देखो भाई, जब भारत में पहला आम चुनाव हुआ कब? चलो कोई नहीं, देखते हैं। अभी मैंने आपको बताया था, अगर मैं आपने मेरी क्लास को स्टार्टिंग से देख रहे हो तो उन्नीस सौ इक्यावन में पहला आम चुनाव हुआ। उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में इसका रिजल्ट आया था, जिसमें कांग्रेस सबसे पहली पार्टी, सबसे मजबूत पार्टी बनकर उभरी और इसी कांग्रेस का जन्म हुआ था अठारह सौ पिचासी को। और यही कांग्रेस आगे चलकर 1905 में दो भागों में बढ़ जाती है, एक तो आपका नरम दल और आपका गरम दल। और दोबारा से पता कब मिलेंगे ये? ये बंटवारा कब खत्म होगा? 1911 में दिल्ली दरबार के दौरान। बात समझ में आ रही है आपकी? जी गुड आफ्टरनून आकांक्षा जी, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आपका, वेरी गुड। चलिए क्या बिल्कुल सही है। तो एकमात्र व्यक्ति जिसने 1977 के लोकसभा चुनाव में इंदिरा गांधी को हराया, बताओ भाई। इंदिरा गांधी जो the first prime minister of India, the first women prime minister of India, मतलब पहली भारत की महिला प्रधानमंत्री बनने वाली, पहला आम चुनाव था। बिल्कुल सही कहा इनके यादव जी आपने। एकमात्र व्यक्ति जिसने 1977 के लोकसभा चुनाव में इंदिरा गांधी को हराया था, राम मनोहर लोहिया, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री, राजनारायण। सर जी दिख नहीं रहा है अब सब कुछ, क्या कह रहे हो सर जी? दिख नहीं रहा है अब कुछ हो गया, ठीक है। अच्छा थोड़ा बोर्ड ब्लर हो जा रहा है। अच्छा बोर्ड ब्लर हो रहा है, नहीं अगर नहीं दिख रहा तो मैं काम कर देता हूँ, चलो आप ऐसा नहीं है आप लोगों के लिए है, मैं चल भाई बच्चों को दिक्कत हो रही है, थोड़ा सा कलर को चेंज करते हैं, वाइट कलर है ना थोड़ा सा है, ये वाला कलर ज़्यादा उचित रहेगा। बड़े आगे चलिए, अब दिख रहा है, अब तो कोई दिक्कत नहीं है, बताओ अब तो कोई दिक्कत नहीं है, बताओ जल्दी से।
बहुत बढ़िया, एटीन का B B B B Morarji Desai, बिल्कुल सही आंसर। ओहो, अरे अरे ज्यादा कुछ भड़काओ सा नहीं होगा कलर ये, रुक जाओ यार, कुछ ज्यादा मतलब ये तो मेरी आंखों को दिक्कत कर रहा था, आप लोगों के लिए भी कर रहा होगा। थोड़ा सा समझ चाहूंगा मैं आपको केवल, तो एक ऐसा कलर ले लिया जाए जो आपको थोड़ा सा डिस्टर्ब कम करे। इसको ले लेते हैं, चलो अब तो ठीक है, अब शायद कोई दिक्कत ऐसी नहीं होनी चाहिए। बढ़ते हैं आगे की तरफ। मोरारजी देसाई इसका राइट आंसर है। लोकसभा चुनाव में सर्वाधिक मतों के अंतर से जीतने का रिकॉर्ड किसके नाम है? अटल बिहारी वाजपेयी, अनिल बसु, इंदिरा गांधी, खगेन दासो। बताओ भाई, जल्दी से आंसर करेगा। दिख रहा है ना? ओके, क्लियर है, वेरी गुड। मुझे उम्मीद है कि अब आप लोगों को दिख रहा हो। यस सर, अब बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। Thank you so much for telling me that the visibility is not clear. कोई भी दिक्कत हो तो आप बता सकते हो यार, मतलब कुछ शेयर तो कर सकते हो अपनी बातें। अच्छा सर, बैक एंड वाइट ही अच्छा है। अब किस किस की मुरादों को पूरा करेंगे, किसको खुश रखेंगे हम, कहीं ना कहीं तो हार माने। अनिल बसु बिल्कुल सही आंसर है। अनिल बसु जिस बच्चे ने भी दिया है इनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक, चलो बढ़ते हैं आगे। भारत के राष्ट्रपति अपने त्यागपत्र को संबोधित करते हैं किसको? भारत के उपराष्ट्रपति को, मुख्य न्यायाधीश को, प्रधानमंत्री को। अरे भैया ए कहां चला गया? चलो मैं ए ऑप्शन आपके लिए दे देता हूं, लोकसभा के वक्ता को। बताओ राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देंगे? राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको देंगे, ये आपको आंसर करना है। तो राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र देंगे उपराष्ट्रपति जी को, और उपराष्ट्रपति किसको देंगे? राष्ट्रपति जी को। ठीक है, ये दोनों आपस में काम चला लेते हैं। चलिए, लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सबसे अधिक सीटें किस राज्य में आरक्षित हैं? लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सबसे अधिक, सबसे अधिक जो सीटें हैं वो किस राज्य में हैं, ये आपको बताना है। ठीक है, thank you so much for telling me. चलिए, लोकसभा में बिहार, असम, मध्य प्रदेश या छत्तीसगढ़, फटाफट आंसर करो जल्दी से। B answer, B answer, very good.
सब लोगों ने आंसर करा है बी का, लेकिन सी का तो मतलब इक्कीस का तो आंसर करो। ये तो भैया इक्कीस है, तो इक्कीस है। अगर मैं इसमें बात करूं तो मुझे लग रहा है आंसर आपका थोड़ा सा लेट आता है, तो मध्य प्रदेश होगा, यानी एमपी। एमपी में सर्व सबसे ज्यादा है अनुसूचित जनजाति के लिए, अनुसूचित जाति के लिए, सॉरी। भारत में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री कौन है? एम करुणानिधि, ज्योतिबा बसु, पवन कुमार चामलिंग या मणिक सरकार? बताओ भाई, भारत में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री कौन हैं इनमें से? और यह भी बताना वो किस राज्य में हैं। भारत में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री कौन है? हाँ, एक एमपी बिल्कुल सही है, एमपी बिल्कुल सही है। देखो इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों, राइट आंसर होगा पवन कुमार चामलिंग। लेकिन आपको बताना है कि वर्तमान राज्य कौन सा है जिस ये राज्य के मुख्यमंत्री हैं। ए नहीं है भाई। किस राज्य में कोई पंचायती राज संस्था नहीं है? किस राज्य में कोई भी पंचायती राज संस्था नहीं है, उस राज्य का नाम आप लोगों को बताना है। तो पहली बात तो बताएं ये पंचायती राज क्या है। पंचायती राज क्या है? ये पंचायती राज का जिक्र भारतीय संविधान में मेरे अनुसार दो प्रकार से किया गया है। एक तो अनुच्छेद 40 में और उसके बाद अनुच्छेद 243 में पंचायती राज व्यवस्था की गई है। और पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित एक कमेटी बनी थी, बलवंत राय मेहता कमेटी, बलवंत राय मेहता समिति। अब आपसे पूछे कब बनी थी? उन्नीस सौ सत्तावन में बनी थी। इसने अपनी रिपोर्ट पेश कब करी? उन्नीस सौ अट्ठावन में कमी करी। इसने क्या काम करा? त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय व्यवस्था को कराने का काम किया, ठीक है, जिसमें निचला स्तर ग्रामीण होता है। चलिए बढ़े आगे। हाँ, आंसर आप लोगों के आगे हैं। चलिए, तो किस राज्य में कोई पंचायत राज संस्था नहीं है? तो आपका मिजोरम, मणिपुर, तो आंसर होगा आपका नागालैंड। कौन सा होगा? नागालैंड। अब अगर बच्चों मैं नागालैंड के बारे में बात करना चाहूं, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, पहले ले लिया। चलिए इन खत्म कर रहा हूं मैं पूरी। देखो जो ये नागालैंड राज्य है, ये भारत का पूर्वी राज्य है, मतलब पूरब में पड़ता है, ठीक है।
इस नागालैंड की बात करें तो म्यांमार के साथ सीमा साझा करता है, म्यांमार के साथ सीमा साझा करता है, ठीक है। ये एकमात्र ऐसा राज्य है जहां की राजकीय भाषा, एकमात्र नहीं और भी, लेकिन ये भी है इसमें कौन सी है? अंग्रेजी। यहाँ के लोग मानव का मांस भी खाते हैं, मानव मांस उपभोग में करते हैं, प्रयोग में करते हैं, ठीक है। नागालैंड। बड़े आगे, भारत में पहली बार किस उच्च न्यायालय ने बंद को अवैध घोषित किया? बताओ भाई कौन सा उच्च न्यायालय था? भाई कोई बात नहीं, जो जहां का सहारा ले रहा है वो अपने अपने लिए ले रहा है। आप लोग ईमानदारी से आंसर करते रहो तो आपको पता लगेगा। नहीं, बल रिट जी 1980 भी रिपोर्ट दी गई थी, लेकिन 1980 का मामला बलवंत राय मेहता समिति का नहीं था। भारत में पहली बार किस उच्च न्यायालय ने बंद को अवैध घोषित किया? जल्दी से बताओ। 24 का सी आप लोगों का आ चुका है। अजय राज जी कह रहे हैं सर 24 का सी आंसर होगा। चलिए चले भाई, तो भारत में पहली बार उच्च न्यायालय ने बंद को घोषित किया केरल। केरल। अब आपको बताऊं जो केरल राज्य है ये भारत में यहां पर पड़ता है। भारत में ये कहां पर पड़ेगा आपका? यहां पर पड़ेगा, ठीक है। इसकी खासियत मैं क्यों इसको बता रहा हूं, भारत देखिए चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में एक व्यक्ति आया था जिसको बोला जाता है Vasco da Gama. Vasco da Gama चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में यहीं पर आया था और इसका एक तट है कालीकट तट, जहां पर वो आया था, ठीक है। चलिए, और यहां पर एक चीज आपको बता दूं, एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, शांत घाटी, शांत घाटी जिसको बच्चों साइलेंट वैली के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। सॉरी, अरे हम तो अनपढ़ ही हो गए दिखे, लिखा ही नहीं जा रहा। चलिए, साइलेंट वैली के नाम से भी इसको पुकारा जाता है। बड़े आगे, केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रपति, उपाध्यक्ष, प्रधानमंत्री या मानव संसाधन विकास मंत्री? जल्दी से करें।
मैं तो मजाक में बोल रहा हूं, आप दुखी ना हो। अरे क्यों कोई दुखी होगा, कोई बात नहीं, किसी की बातों पर आप ध्यान मत दो। पड़ोसी क्या कर रहा है, किसके घर में झांक रहा है, ताक झांक कर रहा है, डजेंट मैटर। आप क्या कर रहे हैं ये पता होना चाहिए। हाँ बिल्कुल जितेंद्र कुमार जी ऐसा ही है। और एक बात आपको बता दूं, नागालैंड में जब कोई मौत होती है, नागालैंड राज्य की बात बता रहा हूं, नागालैंड में अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु के बाद एक प्रथा है वहां पर, उस प्रथा को कहते हैं कौतूहल। और इस कौतूहल प्रथा के माध्यम से अगर किसी के घर में किसी की मौत होती है तो यह तय किया जाता है, हाथ तो मैं मैं खाऊंगा, पैर मेरे होंगे, सर मेरा होगा, मतलब शरीर का बंटवारा करते हैं खाने के लिए। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोगों ने क्या दिया भाई? बहुत बढ़िया, इसका आंसर होगा प्रधानमंत्री। क्या होगा? प्रधानमंत्री। ठीक है, चलिए बढ़े आगे। भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम पूरी तरीके से लागू हुआ था अक्टूबर 2008, जून 2005, जुलाई 2008 या अक्टूबर 2005। भारत में शिक्षा का अधिकार, सॉरी सूचना का अधिकार, वे दोनों एक से लगते हैं, right to education and RTI, right to information. Cardamom पहाड़ियां तो मैंने दक्षिण में बताई थी सर जी, आप ऊपर का कमेंट भी पढ़ लो। क्या हुआ ऊपर कमेंट? एक मिनट मैं भी देख लेता हूं ऊपर कमेंट। हाँ हाँ रिट जी बिल्कुल आपने सही कहा। देखो <laughs> खासियत तो इतनी है, मैं आपको बताऊं तो फिर आप कहेंगे सर आगे बढ़िएगा। अगर आप केरल में जाते हैं तो मुत्थप्पन भगवान का मंदिर मिलेगा, जहां पर मांस और मदिरा आपको प्रसाद के तौर पर मिलेंगे। वहां पर काजू मिलेंगे, नारियल मिलेंगे, ठीक है, वहां पर काली मिर्च मिलेंगी, इलायची मिलेंगी, इलायची की पहाड़ियां मिलेंगी, ठीक है। अगस्त नीचे नीचे जैसे जैसे जाओगे वहां केरल के तट पर, केरल एक ऐसा राज्य है जो सबसे ज्यादा शिक्षित राज्यों में से एक है, बहुत सारी खासियतें उसकी। तो आप लोगों के आंसर इसके आगे भाई, चलिए कोई बात नहीं। देखो ये आंसर होगा अक्टूबर 2005। कौन सा आंसर है? अक्टूबर 2005 में सूचना का अधिकार पूरी तरीके से लागू हो गया था। भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम को छोड़कर सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों पर लागू होता है। जम्मू कश्मीर, नागालैंड, गोवा और सिक्किम। बताओ, वैसे हाल ही के आधार पर अगर मैं देखूं तो ये यहां पर भी देखिए धारा 370 धारा 370 खत्म होने से पूर्व का ये क्वेश्चन बना हुआ था, मैंने शायद ध्यान नहीं दिया, वरना इसको टेक्निकल टीम से निकलवा देता। अब तो चारों पर ही लागू होगा भाई, इसमें कोई आंसर नहीं है सही, इसमें कोई आंसर सही नहीं है। पढ़ते हैं आगे। किस राज्य में सबसे बड़ी विधानसभा है? कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश या महाराष्ट्र? किस राज्य में सबसे बड़ी विधानसभा है बताइए? कौन सा वह राज्य है जिसमें सबसे बड़ी? हाँ, पढ़े लिखे होते हैं जितेंद्र कुमार जी, बिल्कुल सही कहा। देखिए वैसे तो उसमें होना चाहिए था जम्मू कश्मीर, लेकिन जम्मू कश्मीर को, जम्मू कश्मीर की धारा 370 को खत्म कर अब उसमें भारत में शामिल कर लिया है, तो वहां भी वो लागू होगा। टीचर एक जुनून की पावन सी कहानी है, कभी कई लोग ज्वाला थे, आज अतुल कुमार एक सुनामी है। रामजी मैथ्स क्लासेस, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much for this motivational Shayari for me. और ये शायरी आप अपने अंदर भी डालिएगा, बहुत अच्छी तरीके से आप लोग मेहनत करें, ठीक है। क्योंकि कहा जाता है अपना मुकद्दर जो खुद बनाते हैं दुनिया उन्हीं की धुरी घूमती है। अपना मुकद्दर जो खुद बनाते हैं दुनिया उन्हीं की धुरी घूमती है, और मेहनत ही जिनका है करम धर्म, सफलता उन्हीं के कदम चूमती है। मित्रों आपकी सफलता आपके कदम चूमेगी, उसको मजबूर होना पड़ेगा आप लोगों की मेहनत को देखते हुए। दोस्तों अगर इसमें बात करूं, सबसे बड़ी विधानसभा उत्तर प्रदेश की है, जिसमें 403 क्या बनते हैं भाई, विधायक बनते हैं। क्या बनते हैं? विधायक बनते हैं। कह सकते हैं उत्तर प्रदेश राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा हर मामले में सबसे ज्यादा पहले नंबर पे होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Dadabhai Naoroji, M K Gandhi, George Yule या W S W C Banerjee. जल्दी से आंसर करो भाई इसका। 28 का भी मैंने बता दिया, 28 का बीस कौन सा है, 28 का बी है या नहीं है। और इसका आप इस सेशन को शेयर भी करते रहो भाई, अगर आप लोग चाहते हैं आपके साथ साथ और भी बच्चों का भला हो तो प्लीज यार शेयर this session. बहुत बढ़िया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Dadabhai Naoroji, M K Gandhi, George Yule, W C Banerjee. हाँ सीमा गौतम जी, मैं आपकी कमेंट को देख रहा हूं and I am watching your comment. 403 अब प्लस मनोनीत भी होते हैं, हाँ होता है, प्लस वन होता है एंग्लो इंडियन के लिए। एक एन के यादव जी कह रहे हैं ए होगा। भाई जो लोग कह रहे हैं ए होगा, दादा भाई नौरोजी, बताओ।
हाँ चलिए, कुछ बच्चों ने सही दिया, कुछ बच्चों ने गलत, तो इसका आंसर होगा बनर्जी। डब्ल्यू सी बनर्जी इसका राइट आंसर होगा, दादा भाई नौरोजी नहीं थे। अच्छा मैं आपको बताऊं, दादा भाई नौरोजी जो थे उन्होंने एक ऐसा काम करा अर्थशास्त्र के रूप में। अर्थशास्त्र के मामले में उन्होंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण काम किया है भारत के अर्थशास्त्र के मामले में। वो, वो एक महत्वपूर्ण कार्य बताओ, दादा भाई नौरोजी को क्यों याद किया जाता है? चलिए बढ़े आगे। लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु, सर गुस्सा ना होइए, वो मैंने किसी को रिप्लाई कर दिया था, चलो कोई बात नहीं। चलिए, सफलता कोई परोसा हुआ हलवा नहीं है जो ऐसे ही मिल जाए, यह उन जाबाजों का जलवा है जो कीचड़ में भी कमल की तरह खिल जाए। क्या बात है, ऐसे ऐसे मतलब महानुभाव हमारे इस क्लास को देख रहे हैं जिनके शब्दों से ऐसा लगता है कितनी खूबसूरत बात वो करते होंगे। इसको बताओ भाई, लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी है? गजब लिखा है, बहुत बढ़िया। चलिए, लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए अगर आयु की बात करूं तो मित्रों आयु होगी आपकी 25 साल। कितनी? 25 साल। अब आप कमेंट बॉक्स में लिख लिखकर बताएंगे कि सर राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कितनी आयु होनी चाहिए? राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कितनी आयु होनी चाहिए, ये आप लोग आंसर करेंगे। अरे वाह, बहुत बढ़िया, thank you. अरे क्या बात है, तुम तो निर्माता भी हो। भारत में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, बताओ जल्दी से। ए अंधेरो यूं ना घेरो मेरी जिंदगी को तुम, मैं जिंदगी को रोशन करने का जज्बा रखता हूं। होगी उजालों की जरूरत दुनिया में किसी और को, मैं अंधेरों में भी नाम रोशन करने का रुतबा रखता हूं। ऐसे ही हैं हमारे सभी योद्धा, बहुत ही शानदार वो प्रदर्शन कर रहे हैं, मुझे भी अच्छा लग रहा है आप लोगों को देखकर। क्या बात, बहुत बढ़िया। थर्टी थर्टी आप लोग आंसर कर रहे हैं। सर जी थर्टी फाइव ईयर्स राज्यसभा का क्या के लिए, राज्यसभा के लिए अगर मैं बात करूं, राज्यसभा के लिए जो उच्च सदन होता है उसके लिए भैया आयु चाहिए तीस वर्ष। कितनी आयु चाहिए? तीस वर्ष। लोकसभा के लिए पच्चीस वर्ष, राज्यसभा के लिए तीस वर्ष और राष्ट्रपति के लिए आपका पैंतीस साल। कितनी? पैंतीस साल आयु होनी चाहिए। ठीक है भाई, डी कौन दे रहा है पच्चीस साल? इकतीस का डी को, अरे गलत आंसर है भाई, गलत आंसर है।
हाँ हाँ बिल्कुल सही कहा। ये रिट जी आपने बहुत अच्छी जानकारी दी है कि दादा भाई नौरोजी ने पहली बार गरीबी का आकलन करते हुए गरीबी का आकलन किया था और भाई पहले जो जनगणना का जो देन है वो इनका बहुत बड़ा उसमें योगदान है। तीस और लोकसभा पच्चीस, बिल्कुल सही आंसर है। राज्य राज्यसभा के लिए चुनाव लड़ने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु। अरे वाह गुरुजी, आपने तो इसका पहले ही आंसर बता दिया, तो अब हम क्या दें? कुछ मत दो भाई, आप केवल लाइक का बटन दबाकर इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर का बटन दबाकर शेयर कर सकते हो, ठीक है। कुछ भी ना करना चाहो तो आपकी मर्जी, आप लोग जी रहे हैं आजाद मुल्क में, because you are living in a freedom country, so you are a free, then you can do according to yourself. चलिए, राज्यसभा में तीस साल होती है। भारत का राष्ट्रपति बनने से पहले किसे मिला भारत रत्न पुरस्कार? अरे भाई बताओ भाई, कौन था वो? Doctor Zakir Hussain, Rajendra Prasad, doctor V V Giri, APJ Abdul Kalam. किनको राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न पुरस्कार मिल गया था? भी एक मिनट रुको, हाँ ठीक है, मैं दो घंटे, कम से कम दो घंटे। चलो भाई, ओ हो हो भाई वाह भाई वाह वाह। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। बस जितने बच्चे आंसर कर रहे हैं सर ए और डी में कंफ्यूजन है, आंसर होगा ए, डॉक्टर जाकिर हुसैन। मुझे ये और बता दो भाई, ये आप लोग बड़े समझदार हैं, टीचर को पढ़ाने की पावर रखते हैं, इनके बारे में आप लोगों को करना क्या है? प्यारे विद्यार्थियों, सभी को मैं काम देता हूं, एक कमेंट बॉक्स जो आपको नीचे की तरफ दिख रहा होगा जहां आप कमेंट करते हो, जैसे ही हमारी वीडियो ऑफलाइन मोड पर जाएगी, आप लोग ऐसे भारत रत्न के संबंध में भारत रत्न प्राप्त करने वाले व्यक्तियों के नाम लिखोगे और कुछ रोचक बातें जो शायद ही कोई जानता हो उनको बताओगे। राष्ट्रपति द्वारा संसद के लिए एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है? बताओ भाई, राष्ट्रपति कितने?
क्या कह रहे हैं सर आप? कुल हैं D D D D D D D. चलिए कोई बात नहीं, आप लोग पता नहीं किस तरीके से किस भाषा में लिखते हैं। राष्ट्रपति द्वारा संसद के एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है? बताओ जल्दी से भी आंसर क्या होगा। एक बात बता दें आपको, हाँ बहुत बढ़िया। सुमन देवी जी दो आंसर, तृप्ति गौर जी का टू आंसर, जितेंद्र कुमार जी का सी आंसर, तृप्ति गौर जी का टू टू टू। बहुत बढ़िया, सभी लोगों का डी आंसर बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि संसद है और संसद में एक आपकी लोकसभा और एक आपकी राज्यसभा। तो राज्यसभा में तो बारह मनोनीत किए जाते हैं, लोकसभा में कितने किए जाते हैं? दो। तो लोकसभा को मुख्यतः संसद के नाम से जाना जाता है। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कितनी सीटें आरक्षित की गई हैं? पच्चीस, बीस, पंद्रह या अट्ठारह? जल्दी से बताओ। लोकसभा में, thank you so much Tripti Gaur ji. नहीं देखो ऐसा होता है, ये जो आपने कहा, किसने कहा ये बात कि अब तो सुमन जी सर अब तो एंग्लो इंडियन वाला प्रोसेस नहीं होता है। किसने कहा नहीं होता? होता है। हम भारत के उन एंग्लो इंडियन को कैसे भूल सकते हैं, उनके साथ कुछ दिक्कत ना हो, हालांकि ऐसी जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन भारतीय संविधान में इसका प्रावधान है, इसलिए हम आंसर इसको करते हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए कितने लोग आंसर करें sir ji? C C C C C C C C fifteen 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 fifteen, सब लोगों का फिफ्टीन आ रहा है, सब लोगों का फिफ्टीन। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कितनी सीटें आरक्षित की गई हैं? जितने भी पंद्रह बताने वाले हो ना भाई, जितने भी आप लोग पंद्रह बता रहे हो, एंग्लो इंडियन तो अब बंद हो गया ना सर? नहीं बंद नहीं हुआ है, रिट रिट साहब बंद नहीं हुआ है, चल रहा है, बशर्ते एंग्लो इंडियन का कोई विवाद ही भारत में उत्पन्न नहीं होता। एंग्लो इंडियन के हक अधिकारों की कोई बात नहीं, कोई कोई मतलब मुद्दा ही नहीं होता। जैसे कहते हैं ना जिसकी मांग नहीं उस, कहते हैं कि जिस वस्तु की मांग नहीं उस वक्त वस्तु का प्रोडक्ट प्रोडक्शन क्यों किया जाए, ठीक है, उस वस्तु वस्तु का प्रोडक्शन क्यों किया जाए, तो ये बात समझने वाली है। ठीक है, तो जो लोग आंसर कर रहे हैं पंद्रह, भाई अपने आप को सुधारो।
आंसर आपका होगा ट्वेंटी। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ना तो पच्चीस वाले सही है, ना पंद्रह वाले सही है। पंद्रह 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 पंद्रह, भाई वाह। नहीं, ट्वेंटी फाइव। देखिए, जो लोग पच्चीस कह रहे हैं, पच्चीस को अभी प्रस्तावित कह सकते हैं, पच्चीस, लेकिन पच्चीस अभी कंफर्म नहीं है, कुछ चीजें इसमें जोड़ी जाएँगी। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल दो महीने, छह महीने, आठ महीने, पांच महीने। संसद के दो सत्रों के बीच कितने समय का अंतराल हो सकता है? <laughs> गलत गलत के बम बोले हैं। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल दो महीने, छत्तीस, छह महीने, आठ महीने या पांच महीने। जल्दी से आंसर करो भाई फटाफट। भाई समय तो बहुत तेजी से जा रहा है भाई, भाई इसका मतलब हमें तेजी से चलना पड़ेगा। संसद के दो सत्रों के बीच आपका छह महीने का अंतराल हो सकता है अधिकतम। डूब गई भैंस पानी में। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी है? आठ, दस, ग्यारह या बारह? भारतीय संविधान के भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य पूछे हैं, ना कि अधिकार। कभी कुछ बच्चे मौलिक कर्तव्यों के बारे में कर्तव्य को अधिकार समझ ले और आंसर दे गलत और फिर अतुल सर से लड़ने लगे। तो ऐसा मेरे मेरे साथ करना मत यार, मैं लड़ाई बड़ाई से बड़ा मतलब बहुत दूर रहता हूं, लड़ना भिड़ना मेरे बस की बात नहीं है। I am simple person. ये क्या पूछ रहे सुमन जी के दो सत्र होने जरूरी हैं। देखिए एक व्यवस्था है, अगर आपसे मैं पूछ लूं कि एक हफ, दो हफ्तों के बीच में कितने दिन आते हैं, तो आप ये क्वेश्चन पूछने लगेंगे दो हफ्ते जरूरी है, तीन पूछ लो, मैं तो तीन भी पूछ सकता था, लेकिन दोनों के बीच में मध्य में, ठीक है, तो आंसर आपका इसमें क्या होगा? ग्यारह। ठीक है, मूल कर्तव्य दिए कहां हैं? इक्यावन कै में। कहां दिए हैं? इक्यावन कै में। किस भारतीय राष्ट्रपति को निर्विरोध चुना गया था? बताओ भाई। राजेंद्र प्रसाद, नीलम संजीव रेड्डी, प्रणब मुखर्जी या जेल जैल सिंह, ज्ञानी जैल सिंह। कमेंट कहां चले गए आपके? एक मिनट में कमेंट शो कर लूं। ओके, सैंतीस का सी फोर करेक्ट। कुछ काम है सर, हम जा रहे हैं। ओके एन के यादव जी, आप चाहें तो बाद में क्लास देख सकते हैं। अच्छा लगा आप सभी लोगों से मिलकर, जितने भी हमें लाइव देख रहे हैं, बड़ा अच्छा आप लोग समझ पा रहे हैं। किस भारतीय राष्ट्रपति को निर्विरोध चुना गया था? बड़ा ही खूबसूरत नाम, भाई वाह भाई वाह। इस क्वेश्चन का आंसर देने वालों को एक गवर्नर की प्राप्ति होगी जो आपने नोट देखा होगा। इसमें से गवर्नर रहे थे कौन? नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी के सिग्नेचर आपने नोटों पर, पुराने नोटों पर देखे होंगे। नहीं नहीं नहीं, ज्ञानी जैल सिंह नहीं है, इनको निर्विरोध चुन लिया गया था। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन है? जी एल नंदा, देवी लालू, चरण सिंह या वल्लभ भाई पटेल? बताओ भाई क्या होगा इसका राइट आंसर। <laughs> कितना लंबा आंसर लिखकर भेजा है सीमा गौतम जी ने, बी होगा, B B B B B B B. चलो कोई बात नहीं, देख लेते हैं। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन है? ये वो व्यक्ति हैं जिनका संबंध वर्तमान में नर्मदा नदी से है। नर्मदा नदी पर एक Statue of Liberty, Statue of Liberty लगी हुई है। स्टैचू ऑफ लिबर्टी नर्मदा नदी के तट पर, और नर्मदा नदी को भी कुंवारी कन्या भी कहते हैं हम। नर्मदा नदी को हम लोग कुंवारी कन्या के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, कितने लोग क्या क्या आंसर करें सर? नाइनटी थ्री नाइन का डी आंसर होगा। बिल्कुल यह भैया वल्लभ भाई पटेल। वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष भी कहा जाता है, लौह पुरुष भी कहा जाता है। ठीक है, इनके एक स्टैचू बनाई गई है मोदी सरकार के द्वारा, यानी भाजपा सरकार के द्वारा। कहां पर? गुजरात में नर्मदा नदी के तट पर। जो दो डाउट हो तो गलत पर ही आंसर लगता है। <laughs> भाई देखो, ये तो मैं नहीं कह सकता गलत पे लगता है, पर किसी ने कहा है कि जो दिल की पहली आवाज है उसको सुनो, देखते जिसको लगे कि हाँ यार ये सही है, उसको आंसर करके देखना इस बार। जहां डाउट हो दिल की पहली आवाज को सुनना शायद वो बेहतर हो। यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्य की अवधि के लिए पद धारण करते हैं चार साल, पांच साल, तीन साल या छह साल के लिए। यूपीएससी मतलब यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। ठीक है, क्या है? यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। ठीक है, यूपीएससी जो भारत में, जिसके माध्यम से आप भारत में बनते हो आईपीएस, भारत में बनते हो आईएएस, भारत में बनते हो आई, ओहो एक मिनट, एक मिनट, आई ई एस और आईएफएस, ये जो पद हैं, जिसे डीएम का पद है, जिलाधिकारी, जिला मजिस्ट्रेट। ठीक है, फोर्टी, फोर्टी का सी आंसर, वेरी गुड। छह साल पहले आप लोगों का आंसर तो देख लो सभी के। हाँ भाई, किसने क्या क्या काम करा? अरुणिमा शर्मा जी कह रही है सर नहीं, फोर्टी का पहले आंसर करो ना, बहुत बढ़िया। तो जितने लोग आंसर कर रहे हैं फोर्टी का तीन साल, वो आंसर गलत कर रहे हैं। सी आंसर होगा आपका डी, यानी छह साल। छह साल देने वाले कौन है? कोई है? कोई नहीं।
चलिए, जवाहरलाल नेहरू को छोड़कर पूरे पाँच साल का कार्यकाल पूरा करने के बाद सत्ता में लौटने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन है? इंदिरा गांधी, मनमोहन सिंह, राजीव गांधी, लाल बहादुर शास्त्री। बताओ भाई। पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद पूरी पाँच साल पूरा करने के बाद दोबारा सत्ता में लौटने वाले व्यक्ति का नाम बताओ। कितना बढ़िया क्वेश्चन आप लोगों के साथ में सामने मैंने शेयर किया है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप देखते हैं कितने अच्छे तरह से पढ़ते हैं और इसका आंसर करते हैं। चलिए बताएँगे भी सर, फिफ्टी, फोर्टी वन का ए होगा, फोर्टी वन का सी होगा, फोर्टी वन का ए होगा, फोर्टी वन का सी होगा। अजय राज जी ने करा है बी, तो जितने बच्चों का आंसर है बी वो है बिल्कुल करेक्ट। डॉक्टर मनमोहन सिंह कांग्रेस कार्यकाल में बने। इन ये भारतीय अर्थशास्त्री, अर्थशास्त्र के ज्ञाता इनको माने माना जाता है। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब अमेरिका में मंदी आई थी तब डॉक्टर मनमोहन सिंह ने अमेरिका को बताया था कि उस आर्थिक मंदी से आप कैसे बाहर निकल सकते हो। डी नहीं है, बी आंसर सही है। इंदिरा गांधी को लाल बहादुर शास्त्री के मंत्रिमंडल में डैश मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। रेलवे, रक्षा, सूचना एवं प्रसारण या वित्त मंत्री। लाल बहादुर शास्त्री के मंत्रिमंडल में इनको कौन सा मंत्री पद दिया गया था, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो बताओ भैया क्या होगा इसका राइट आंसर। इंदिरा गांधी को लाल बहादुर शास्त्री, और लाल बहादुर शास्त्री भी बहुत एक अच्छे दमदार नेता रहे हैं। रेलवे था, रक्षा था, सूचना एवं प्रसारण या वित्त आयोग। 42 का सी, 42 का सी, अरे वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया भाई, इसका तो आंसर आपने कर दिया। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय इनको दिया गया था, सूचना एवं प्रसारण का मंत्री इनको नियुक्त किया गया था। पहली ईवीएम यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग कब और कहां किया गया, बताइए। अरे वाह भाई वाह, उन्नीस, ये हिंदी का समझ में आ रहा किसी को नहीं? इसको आप ऐसे मान लें, उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे महाराष्ट्र, सन 2000 पश्चिम बंगाल, उन्नीस सौ बयासी केरल या उन्नीस सौ इक्यासी कर्नाटक। जल्दी से बताओ भाई। भाई वाह भाई वाह, Ramji mathematics, Ramji maths classes तो खाना खाने लग गए हैं। बेटा भूखे तो हम भी हैं, लेकिन अब क्लास खत्म करके ही खाएँगे खाना।
खाओ आप, आपको ऊपर वाला खुश रखे, हमेशा आपको अच्छी अच्छी घी चिपड़ी रोटी दे, आपको शांति में ज़िंदगी दे जो आप आराम से संतोषजनक तरीके से खाना खा सको। चलिए तो आंसर होगा भैया 1982 में किया गया था केरल राज्य में। पर केरल राज्य की खासियत तो मैं बहुत बता चुका हूँ, ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। भारत में सबसे पहले किस नगर निगम की स्थापना हुई थी? बैंगलोर, मुंबई, दिल्ली या चेन्नई? बताओ भाई। भारत में सबसे पहले, अरे नहीं, महाराष्ट्र में नहीं हुआ था भाई। महाराष्ट्र से पहले घंटा बजा दिया था किसने? केरल राज्य ने। केरल पढ़े लिखे लोगों का हिसाब किताब है। भारत में सबसे पहले किस नगर निगम की स्थापना हुई थी? जल्दी से आंसर करो। इतने में थोड़ा सा जल ग्रहण कर लूँ भाई। चले, बहुत बढ़िया। अरे वाह, क्या बात है। अच्छी बात है, मिल बांट कर खाना चाहिए। तो इसका भाई, इसका आंसर क्या होगा? आपका चेन्नई। क्या होगा? चेन्नई। अच्छा चेन्नई की मैं खासियत बताऊँ का दी देखो, आपने देखा होगा दिन का अधिकतम तापमान माना लिया जाता है। दिन का अधिकतम तापमान जो लिया जाता है वो चेन्नई से लिया जाता है। कितने बजे? दोपहर के दो बजे। दोपहर के दो बजे चेन्नई से लिया जाता है। ठीक है, बढ़े आगे। नगर पालिका विधेयक पहली बार संसद में प्रधानमंत्री काल में पेश किया गया। मतलब किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में पेश किया गया? इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, राजीव गांधी या वीपी सिंह? भाई बताओ जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 45, नगर पालिका विधेयक पहली बार संसद में प्रधानमंत्री के काल में पेश किया गया। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में पेश किया गया? वैसे बताएँ, उस प्रधानमंत्री के साथ एक घटना घटी थी। देश में पहली बार किसी प्रधानमंत्री के साथ इतनी बड़ी घटना घटी, देश पूरा स्तब्ध रह गया, पूरी दुनिया में ये बहुत बड़ा एक भारत की विफलता को लेकर बात की जा रही थी कि भारत की सैन्य, भारत की जो प्रशासन शक्ति है उस पर उंगलियाँ उठाई जा रही थी।
नहीं, गलत आंसर। आंसर है आपका राजीव गांधी। कौन होगा? Rajiv Gandhi. Rajiv Gandhi is the right answer. बड़े आगे, उन्नीस सौ उनसठ में भारत में सबसे पहले किस राज्य ने पंचायती राज को अपनाया था? देखिए, दो मैंने आपको बताया था, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, दो अक्टूबर सन उन्नीस सौ उनसठ को एक राज्य था राजस्थान, और वहां का एक जिला था नागौर। यहां इसको सबसे पहले लागू किया गया। हालांकि इसके साथ साथ आंध्र प्रदेश में भी इसको लागू कर दिया गया था। तो आंसर आपका क्या होगा? राजस्थान। बड़े आगे चलिए, पंचायत राज व्यवस्था का मध्यवर्ती स्तर क्या कहलाता है? जिला परिषद, तालुका पंचायती, पंचायत समिति या ग्राम सभा? जल्दी से बताओ भाई क्या होगा इसका राइट आंसर। हाँ, राजस्थान बिल्कुल 46 का सही है। पंचायती राज व्यवस्था का मध्यवर्ती स्तर क्या होता है? मैंने आपको बताया था कि जब 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को इसको लागू किया गया तो इसके तीन स्तर बनाए गए थे। पहला स्तर ग्राम सभा और तीसरा स्तर आपका जिला परिषद। बीच वाला स्तर कौन सा हुआ करता था? तो बीच वाला हिस्सा हुआ था आपका पंचायत समिति। कौन सा था आपका? पंचायत समिति। ठीक है, तो आंसर क्या होगा आपका? सी। लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी कहाँ है? बताओ भाई। एक स्टैटिक का क्वेश्चन आ गया। अब पंचायत समिति सुमन दुबे जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एक स्टैटिकल क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इसका आंसर करिएगा। ग्राम सभा, पंचायत समिति, जिला परिषद बिल्कुल करेक्ट है। मैंने ये इसका आंसर दे दिया है। आंसर करो जल्दी से। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। बिस्मिल अजीमाबादी की ये लाइनें आपको मोटिवेट करती रहें, इसलिए मैं अक्सर इनको गुनगुनाया गुनगुना लिया करता हूं। चलिए, तो लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी कहाँ है? तो शिमला, दिल्ली, ऊटी, मसूरी। शिमला, दिल्ली, ऊटी, मसूरी। आंसर होगा मसूरी। क्या होगा आंसर? मसूरी। कहाँ पर स्थित है? मसूरी में। बड़े आगे। भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? जानकी रामचंद्रन, सुचेता कृपलानी, शशिकला कोका डकरो, नंदिनी सतपथी है। बताओ भाई, भारत में सबसे पहले चीफ मिनिस्टर का पद संभालने वाली महिला का नाम आप लोग बताएँ। ओके, कोई नहीं। देखिए, भारत में सबसे पहली महिला मुख्यमंत्री का जो श्रेय जाता है वो जाता है सुचेता कृपलानी जी को। किसको जाता है? सुचेता कृपलानी जी को। मैं एक बार बाहर देख लेता हूँ कौन नहीं है तो
क्लास में क्या बजे तक लोगे?
बताओ, जब भी जाओगे
पूरे क्वेश्चन दोगे?
कम कर लूँगा, बताओ।
सर हंड्रेड के हंड्रेड लेते हो मैं बता रहा हूँ भरपूर मुझे चालू चाहिए मंडे में साढ़े नौ बजे पढ़ता मैं।
हाँ अच्छा
बताओ।
निकल लो आप। कितना टाइम हमारे पास? एक मिनट, मैं एक एक मिनट बता रहा हूँ टाइम कितना चलता होगा अभी गुरुजी। अच्छा बिलर हो जा रहा है, चलो मैं देख लूँगा, ठीक है, हम्म, कोई दिक्कत नहीं। अब ठीक है क्या जी? संजय कुमार जी नमस्ते, स्वागत है। सुचेता कृपलानी बिल्कुल सही है। एक मिनट, आपको सही दिख रहा है अभी क्या? आप सही है? एक बार ध्यान से देख लें। सुचेता कृपलानी को यूपी की सीएम बनाया गया था उन्नीस में। उन्नीस में। आप निकल जाओ, मैं देख लूँगा। चलिए, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन है? भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन है, उसका नाम आप लोगों को बताना है। मुझे लग रहा है कि आप लोगों को भी लग रहा है कि आपको मतलब थोड़ा सा ब्लर और व्हाइटनेस ज्यादा दिख रही है, क्वेश्चन हल्के हल्के दिखाई दे रहे हैं। ये क्या हो रहा है भाई? और बात एक बार ध्यान देना, बता रहे क्वेश्चन वैसे चमक रहे हैं मतलब। चलो अभी मैं एक बार और थोड़ा परिवर्तन करके देखा है मैंने, यहाँ सही चमक रहे हैं भी, ये तो मेरे ख्याल से गलत हो गया।
अरे आजा भाई, कौन सा कोई सा तो आजा निकल के। चलो अभी इसको देखते हैं। ये ठीक है, सही चमक रहा अभी आपका, नाउ क्लियर है। Okay, thank you so much for telling me. 50 का बी, ओके। भारत की पहले महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू। अच्छा कलर बताना भी, कलर ये बेटर है या पहला बेटर था? इसके लिए येलो ले लेते हैं। तो आपका सरोजिनी नायडू था। सरोजिनी नायडू को यूपी का राज्यपाल बनाया गया था। यूपी का राज्यपाल कहाँ का भैया? यूपी का। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। वर्तमान लोकसभा पंद्रहवीं, सत्रहवीं, तेरहवीं या चौदहवीं, बताओ भाई। सरोजनी मेरी मम्मी का नाम भी है। अरे वाह, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। चलो एक प्रस्ताव पारित करके राजस्थान के अंदर कहीं ना कहीं तो सोर्स लगा के कोशिश की जाएगी कि ये उपलब्धि आपकी मम्मी को भी प्राप्त हो। ओके चलिए, वर्तमान में कौन सी लोकसभा है बताओ भाई? पंद्रहवीं, सत्रहवीं, तेरहवीं या चौदहवीं, कौन सी लोकसभा है? हाँ, बार बार इसको क्लियर करना पड़ता है। बी बी बी, चलिए बहुत बढ़िया, जिन लोगों ने आंसर करा बी बिल्कुल सही है। थोड़ा सा जल्दी चलेंगे, बड़े आगे। लोकसभा चुनाव के लिए उत्तर प्रदेश में निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या कितनी है? छियासठ, अस्सी, पचपन या बानवे, बताओ। लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के लिए, लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के लिए कितनी संख्या है? हाँ, इक्यावन का भी तो आपने दे दिया। मुझे लग रहा है कि आपके कमेंट थोड़े से देर देरी से आते हैं मेरे पास, तो आपको बताऊं। देखो लोकसभा की कितनी सीटें हैं यूपी में? अस्सी हैं। तो चुनाव क्षेत्र भी कितने होंगे? अस्सी होंगे। तो आंसर आपका क्या होगा? अस्सी। ठीक है, चलिए, भारतीय संसद में स्थायी समितियों की संख्या है बारह, सत्रह, अड़तीस या पैंतालीस। बारह, सत्रह, अड़तीस या पैंतालीस। ठीक है, बारह, सत्रह, अड़तीस या पैंतालीस। चलिए, तो भैया इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा पैंतालीस। क्या होगा आपका? पैंतालीस, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, आगे बढ़े।
राज्यसभा का सभापति कौन होता है? मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति, उपाध्यक्ष, अटॉर्नी जनरल। बताओ भैया, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? भाई एक बार अगर आप लोग चाहें तो सेशन को शेयर कर सकते हैं, उसमें हमारा भी थोड़ा सा मनोबल बढ़ेगा, संख्या बल अच्छा होगा तो बड़ा अच्छा लगेगा क्लास लेते समय। देखो एक बार प्रयास करके अगर आप लोगों का प्रयास कामयाब होता है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो भैया राज्यसभा का सभापति कौन हो सकता है? मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति या उपाध्यक्ष या अटॉर्नी जनरल? जल्दी से बताएँ। आप लोग इसका आंसर करोगे मुझे मजा आ जाएगा इसका आंसर सुन के आप लोगों का। देखते कितने बच्चे इसका आंसर बेहतर तरीके से कर पाते हैं। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति, उपाध्यक्ष या अटॉर्नी जनरल? हाँ देखिए सबसे बढ़िया आंसर दिया उपरा, यहाँ उपाध्यक्ष से कोई मतलब नहीं है, आंसर होगा उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन अगर आपने उपराष्ट्रपति समझ के दिया है तो अच्छा है, और कुछ और दिया तो मनी मन में गलत कह दीजिएगा। भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन करने से पहले भारत में रहने की न्यूनतम अवधि कितनी है? तीन साल, पांच साल, छह साल या सात साल? अगर भारत में आप आवेदन करना चाहते हैं भारत की नागरिकता लेने के लिए तो आपको कितने वर्षों तक भारत में रहना पाया जाना चाहिए? तीन साल, पांच साल, छह साल या आपका सात साल? जल्दी से बताएं। बावन का पैंसठ, बावन का पैंसठ क्या करा आपने भी? चलिए तो भैया अगर भारत के अंदर किसी को नागरिकता लेनी है, आवेदन करना चाहते हैं, तो उनको पांच वर्षों तक भारत में सबसे पहले रहना होगा। पांच वर्ष तक भारत में रहो, भारत के रीति रिवाजों को देखो, आपको लगता है कि भारत अच्छा है तो आप रह लेना, अदरवाइज आप जा सकते हो। सात साल नहीं है, ठीक है, सात साल नहीं है। किसके प्रधानमंत्रित्व काल में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था? इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, मोरारजी देसाई या राजीव गांधी? भाई बताओ भाई, जो संपत्ति का अधिकार हुआ करता था, एक मौलिक अधिकार था संपत्ति का अधिकार, लेकिन वर्तमान में एक, वर्तमान में कैसा अधिकार है? एक वैधानिक अधिकार है। बताओ किसके कार्यकाल में इसको हटाया गया था? किसके कार्यकाल में इसको हटाया गया था? और दोस्तों अभी तक भी अगर किसी बच्चे ने सेशन को शेयर नहीं किया है तो कर दीजिएगा, लाइक नहीं किया है तो कर दीजिएगा, ठीक है।
चलिए हाँ पांच साल मैंने देख लिया है, कौन जुड़ा है नया? आनंदी मेहरा जी, काफी लेट हो गई हो आप। मोरारजी देसाई, बिल्कुल सही आंसर है। मोरारजी देसाई जी के ही कार्यकाल में इस संपत्ति के अधिकार को खत्म किया गया था। मुझे बताओ वर्तमान में संपत्ति का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत, मतलब किस अनुच्छेद में है और किससे हटाया गया था? संविधान द्वारा मूल रूप से कितनी भाषाओं को क्षेत्रीय भाषाओं के रूप में मान्यता दी गई है? बताओ, चौदह, पंद्रह, नौ या बारह? आंसर करें फटाफट, जल्दी से आंसर करें। कितनी भाषाओं को संविधान द्वारा मूल रूप से कितनी भाषाओं को क्षेत्रीय भाषाओं के रूप में मान्यता दी गई है? तो अगर मैं इसके राइट आंसर की बात करूं मित्रों, तो राइट आंसर होगा आपका चौदह यानी फोर्टीन। क्या होगा? फोर्टीन यानी चौदह, ठीक है, बहुत बढ़िया। चले, किस केंद्र शासित प्रदेश का अपना एक उच्च न्यायालय है? बताओ ऐसा कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है, कौन सा यूटी है, मतलब यूनियन टेरिटरी, कौन सी ऐसी यूटी है जिसका अपना उच्च न्यायालय है? चंडीगढ़, दिल्ली, पांडिचेरी या लक्षद्वीप? बताइए। बहुत आसान क्वेश्चन है ये, बहुत ही आसान क्वेश्चन। कितने लोग इसका आंसर कर पाएंगे? किसका अपना उच्च न्यायालय है, कहां है उच्च न्यायालय? जल्दी तैयारी। <laughs> चलिए, किस केंद्र शासित प्रदेश का अपना एक उच्च न्यायालय है? ओ क्या आंसर दे रहे हो भाई? बी सी डी। अरे तुमने तो बी सी डी की लाइन लगा दी, अलग अलग आंसर दे रहे हो भाई। किसी ने दिल्ली, किसी ने पांडिचेरी, किसी ने लक्षद्वीप कह दिया है। दिल्ली आंसर बिल्कुल सही है, दिल्ली का अपना उच्च न्यायालय है, ठीक है। बड़े आगे चलिए, संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में राष्ट्रपति का प्रावधान देता है? अनुच्छेद बावन, अनुच्छेद छप्पन, अनुच्छेद बहत्तर, अनुच्छेद छिहत्तर। बताओ भाई जल्दी से, जो कंटिन्यू पढ़ने वाले हैं। अरे नहीं, पांडिचेरी नहीं है भाई, पांडिचेरी नहीं है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में राष्ट्रपति का प्रावधान देता है? देखिए, दिल्ली उच्च न्यायालय, दिल्ली हाई कोर्ट होता नहीं होता? दिल्ली में हाई कोर्ट है किसके लिए? दिल्ली के लिए। चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ चला जाता, दूसरा किसमें? पंजाब के पास। 57 का 14 होगा, बिल्कुल सही है, 57 का 14। संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में राष्ट्रपति का प्रावधान करता है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद बावन ये कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा जिसकी, जिसको सलाह देने के लिए एक संसद होगी, एक सॉरी मंत्रिपरिषद होगी, और मंत्रिपरिषद का जिक्र आर्टिकल 74। भारतीय संविधान में अनुसूचियों की कुल संख्या है 24, 12, 10 या 18। भारतीय संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है बताओ जल्दी से भाई। भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं वर्तमान में?
भारतीय संविधान में अनुसूचियों की कुल संख्या 24 है, 12 है, 8 है। जब मूल संविधान था, मूल संविधान की बात करूं तो बच्चों मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? 8। लेकिन जैसे जैसे संशोधन होते रहे अनुसूचियां जुड़ती रही। वर्तमान में अनुसूचियां कितनी है? 12। ठीक है, बहुत बढ़िया। बढ़िया, भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? लोकसभा का अध्यक्ष, अटॉर्नी जनरल, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उपाध्यक्ष? भारत के राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलाता है? प्रभात, प्रभात, जब जाओ तो घर के जाना, ठीक है। अच्छा, 60 का बी आंसर आप लोग कर रहे हैं। हाँ, मूल 8 थी, बिल्कुल सही है। चलिए, भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश। कौन दिलाते हैं भैया? भारत के मुख्य न्यायाधीश। अगला क्वेश्चन आपके सामने, योजना आयोग के अध्यक्ष कौन है? इसका आंसर करना आप फटाफट जल्दी। ठीक है, भारत के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं, बिल्कुल सही है। योजना आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो योजना आयोग के अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। लेकिन योजना आयोग को खत्म कर 1 जनवरी 2015 को वर्तमान सत्ताधारी पार्टी यानी भाजपा सरकार के मुखिया प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी ने उसको खत्म कर एक नीति आयोग बना दिया है। ठीक है, चलिए, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का विचार कहां से अपनाया गया है? मौलिक अधिकार कहां से लिए गए हैं? इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका। मौलिक अधिकार भारत में कहां से लिए गए हैं? आंसर बताओ। ठीक है, थैंक यू. 62 का भी देखिए, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का विचार कहां से लिया गया? तो आंसर आएगा आपका अमेरिका। कहां से आएगा? अमेरिका से। ठीक है, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? की जा सकती है या की जाती है? प्रधानमंत्री, उपाध्यक्ष, भारत के मुख्य न्यायाधीश या राष्ट्रपति? जल्दी से बताएं। प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री पूछा, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? हाँ ठीक है, चलिए देखो भाई, जितने भी ये उच्च संस्थाएं होती हैं, चुनाव आयोग हुआ, चुनाव आयुक्त का मतलब ये हुआ, यूपीएससी का अध्यक्ष हुआ, इन सबको कौन चुनते हैं? भारत के राष्ट्रपति। कौन चुनते हैं? भारत के राष्ट्रपति, यानी president of president of India. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? वी एस रामावेदिक दैविक, कल्याण सुंदरमी, सुकुमार सेन, टी एन शेषन। जल्दी से बताओ भाई, भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? वी एस रामदेविक, कल्याण सुंदरमी, सुकुमार सेन या टी एन शेषन? जल्दी से आंसर करो। हाँ, मुख्य न्यायाधीश नहीं, प्रेसिडेंट करता है। हाँ, थर्टी थ्री का डी आप लोगों ने आंसर करा था। चलो इसमें देख लें, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त का मतलब पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है आपके लिए। बढ़े आगे, चलिए भाई, लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? प्रतिभा पाटिल, उर्मिला सिंह, मीरा कुमार, सरोजनी नायडू। लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है ये आपको बताना है। किसने दस्तक दी दिल पर, कौन है? आप तो अंदर हैं, बाहर कौन है? भारत के सबसे बड़े शायर, ना केवल भारत के बल्कि दुनिया के सबसे बड़े शायर राहत इंदौरी की ये लाइनें किसी को अपना बनाने, किसी के प्रति अपनापन जताने के लिए कितनी बेहतर लाइनें हैं। चलिए, लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष जो बनी थी वो मीरा कुमार बनी थी। लोकसभा अध्यक्ष यानी लोकसभा स्पीकर उनको भी कहा जाए, मीरा कुमार बिल्कुल जगजीवन राम जी की लड़की हैं। संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की शक्ति देता है? बताओ भाई, कौन सा अनुच्छेद है जो भारत के, भारत का कौन सा ऐसा अनुच्छेद, भारतीय संविधान का कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जो किसी राज्य में राष्ट्रपति को राष्ट्रपति शासन लगाने की अनुमति देता है? अनुच्छेद छियासठ, अनुच्छेद 112, अनुच्छेद 223, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। It's very easy question, फटाफट आंसर करो। सिक्सटी सेवन, सिक्सटी, एक बार मैं रिफ्रेश कर लूँ भी, आप मुझे कमेंट देखता हूँ, कभी रिफ्रेश की वजह से कभी लेट हो रहे हो। टेक्निकल टीम एक मिनट, प्रभात, प्रभात एक minute, what's happening, just a minute यार, मैं एक बार देख लेता हूँ क्लास को क्या हुआ। क्लास तो चल रही है, चलिए क्या हुआ, मैं, मैंने ना इसको मतलब रिफ्रेश किया, यहाँ से रिफ्रेश करा तो ये कह रहा कि live streaming is not available. एक मिनट, ये टेक्निकल टीम के स्टार हैं हमारे यहाँ के, अ, प्रभात कुमार जी, सारा टेक्निकल वर्क ये देखते हैं। So wait for some time. हैं, कोई नहीं, आपका भी दिखना बहुत ज़रूरी है, पता तो चलना चाहिए कि हमारी इस जो हम क्लास लेते हैं इसके पीछे किसकी पावर है। अरे भाई बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। जो जाने सो ताने, ठीक है, जिसका काम उसी को साजा और करे तो डंडा बाजा। ये क्या हो गया उन्हें, रिलोड दिस पेज अगेन। मैं एक बार रिफ्रेश करके देख लेता हूँ उसको फिर से। अभी टेक्निकल टीम यही खड़ी है, कोई नहीं। Live streaming is not available. एक काम करो, डायरेक्ट उस पर चला दो ना, पर ये तो मुझे ऑफ भी तो करनी होगी। चलो आप इसे कर, मैं, मैं आपके कमेंट मोबाइल से देख लूँ भाई। क्लास तो चल ही रही है, कोई दिक्कत नहीं। आप इसको सर नीचे बैठ कर लीजिएगा थोड़ा सा, इससे कि बच्चे, बच्चे दिखते रहें। चलिए मुझे कमेंट आपके दिख रहे हैं sir. Technical sir, sir class है। <laughs> टेक्निकल सर आपके पास आ चुके हैं। ये हमारे technical sir mister Prabhat Kumar, he is very intelligent personality in. देखिए इसका आंसर अगर हम बात करें तो 356 है भाई, 356 अगर आप लोगों को दिख रहा होगा। मुझे बंद भी तो करनी पड़ेगी बाद में, वहीं से करूँ। अच्छा चलो चलो भाई, तो थोड़ा सा इंतजार करो भाई, मतलब आपके लिए ही कराया जा रहा है। चलिए सर बहुत बहुत धन्यवाद सर। थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ यहाँ से अगर कंटिन्यू चल पाता है। दौड़ेगा? अरे वाह गुरु जी, everything is okay sir, okay thank you so much, thank you, thank you so much, and special thank you for mister Prabhat that he has done this work for me and for you. चलिए बढ़े आगे। भारत में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगाया गया था? आंध्र प्रदेश, बिहार, असम और अरुणाचल प्रदेश। बताओ भाई किस राज्य में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लगाया गया था, उस राज्य का नाम बताओ। भारत में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगाया गया था? आंध्र प्रदेश, बिहार, असम, अरुणाचल प्रदेश। कौन सा वो राज्य था जिसके लिए यह दुर्भाग्यपूर्ण समय रहा? फटाफट आंसर दो भाई, जल्दी से जुड़ जाओ दोबारा से, फट फटाफट तरीके से। भारत में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगाया गया था? आंध्र प्रदेश, बिहार, असम, अरुणाचल प्रदेश। जल्दी।
अच्छा कभी कभी आते हो क्लास में। चलो इनको टेक्निकल वर्क कितना होता है क्लास, ये बहुत अच्छा पढ़ाते हैं वैसे, मैथ्स इनका बहुत बढ़िया है। कभी मौका मिलेगा तो कभी मैथमेटिक्स इनसे पढ़ा के देखेंगे आपको। चलिए ए आंसर बिल्कुल करेक्ट है, आंध्र प्रदेश में लगा था। वेरी गुड। राष्ट्रपति शासन शुरू में न्यूनतम अवधि के लिए लगाया जा सकता है। कितनी न्यूनतम अवधि के लिए लगाया जा सकता है? छह महीने के लिए, एक वर्ष के लिए, दो साल के लिए या तीन साल के लिए? कम से कम कितने समय के लिए लगाया जा सकता है आपका राष्ट्रपति शासन? कम से कम कितने समय के लिए राष्ट्रपति शासन न्यूनतम अवधि के लिए लगाया जा सकता है? बताइए। हाँ देखो आंसर करो भाई, बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर कर रहे हैं। सिक्सटी नाइन का ए ए बिल्कुल सही है भाई, छह माह। जिन बच्चों ने भी आंसर करा है छह माह, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़े। किसी राज्य के राज्यपाल के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु क्या है? पच्चीस साल, अट्ठाईस साल, पैंतीस साल या चालीस साल? किसी राज्य के राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम यानी मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, ये आप लोगों को बताना है। तो फटाफट इसका आंसर दीजिएगा। कितनी कम से कम आयु होनी चाहिए किसी राज्य का गवर्नर बनने के लिए, किसी स्टेट का गवर्नर बनने के लिए? देखिए बात हो रही है राज्यपाल की, किसकी हो रही है? राज्यपाल की। जैसे पूरे राष्ट्र के लिए राष्ट्रपति होता है, ठीक वैसे ही राज्य के लिए राज्यपाल होता है। ठीक, अगर मैं इसमें आंसर की बात करूँ मित्रों, तो ये भी आंसर आपका होगा थर्टी फाइव ईयर्स, यानी पैंतीस साल की आयु इसमें होनी चाहिए। ठीक है, अच्छा अच्छा नेटवर्क इश्यू हो रहा है आकांक्षा जी, कोई बात नहीं। चलिए, यदि पद पर रहते हुए राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाती है तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम अवधि के लिए कार्य कर सकता है। तीन साल, दो साल, एक साल या छह महीने। मान लिया अगर किसी के पद पर रहते हुए किसी राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाती है तो जो उपराष्ट्रपति है वो कितने समय के लिए पद पर बने रह सकते हैं? नाम बताएँ जल्दी से, मतलब बताएँ। हाँ, पैंतीस वर्ष, बिल्कुल सही है।
अगर मतलब उतने समय तक वो रह सकता है, उसके बाद फिर राष्ट्रपति के चुनाव कराने कंपलसरी होते हैं, ठीक है? यदि पद पर रहते हुए राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाती है तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम अवधि के लिए कार्य कर सकता है। तीन साल, दो साल, एक साल या छह माह, छह साल। सत्तर का सी। देखो भाई, जो लोग सत्तर का सी दे रहे हैं, उनका आंसर है गलत। आंसर होगा सिक्स मंथ। आंसर होगा सिक्स मंथ, यानी छह महीने के लिए अधिकतम वो रह सकता है, उसके बाद क्या करना होगा वो आपको पता है, मैंने बता दिया। केंद्रीय बजट प्रत्येक वर्ष संसद में प्रस्तुत किया जाता है। फरवरी का आखिरी दिन, एक मार्च, फरवरी का पहला दिन पहला दिन या पंद्रह मार्च को। बताओ भाई, केंद्रीय बजट जो प्रत्येक वर्ष संसद में पेश किया जाता है वो कौन से महीने की कौन सी तारीख को या कौन से सप्ताह में पेश किया जाता है, ये आपको बताना है। क्या लिख रहे हैं? हाँ बिल्कुल सही है सुमन दुबे जी, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए, केंद्रीय बजट प्रत्येक वर्ष संसद में प्रस्तुत किया जाता है। आज जो मैं आपको ये हंड्रेड क्वेश्चन करा रहा हूँ, ये मानना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एग्जाम में काफी हेल्प करेंगे आपकी। ये ऑल ओवर पॉलिटी को घुमा रहा हूँ इसमें, ऑल ओवर कॉन्स्टिट्यूशन को, पॉलिटी को नहीं, ठीक है। चलिए, A answer, B answer, D answer, C answer, सभी आंसर आ रहे हैं भाई। तो भाई केंद्रीय बजट जो पेश होता है वो फरवरी का पहला दिन होता है, फरवरी का पहला दिन होता है जिसमें केंद्रीय बजट पेश किया जाता है। नहीं नहीं, फरवरी का आखिरी दिन नहीं, फरवरी का आखिरी दिन नहीं, फरवरी का पहला दिन, या कह सकते हैं कभी-कभी आता है फरवरी का पहला सप्ताह भी दे देता है, क्योंकि पहला दिन पहले सप्ताह में आएगा। एक राज्य विधानसभा के लिए निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? 350, 500, 380 या 650। एक राज्य विधानसभाओं के लिए निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या, मतलब किसी भी राज्य में उस संख्या से ज्यादा वहाँ के विधायक नहीं रह सकते, वो संख्या आपको बतानी है। 350, 500, 380 या 650। बहुत बढ़िया सीमा गौतम जी, आपका सही है, तो बहुत बहुत शुभकामनाएँ, best of luck for you. चलिए, एक राज्य विधानसभा के लिए निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? 350 है, 500 है, 380 है या 650 है? आंसर होगा 500, यानी 500 का आंकड़ा पार नहीं कर सकते कोई भी। जैसे उत्तर प्रदेश में 403 है, ये बढ़ते बढ़ते अगर 500 से पार पहुँच गई तो अमान्य घोषित हो जाएगी, ठीक है। हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया। राज्य विधानसभा के लिए अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? अरे वही तो, राज्य विधानसभा के लिए अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी है? 150, 300, 450 या 500। अभी मैंने आंसर आपको दिया, देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर कर पाते हैं। आंसर होगा आपका 500।
ठीक है, बढ़ो आगे। किस राज्य की विधानसभा में सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? बिहार, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश या तमिलनाडु? बहुत ही इजी क्वेश्चन, बहुत ही लड्डू या हलवा क्वेश्चन इसको कह सकते हैं, जिसका आप लोगों से आंसर पूछ रहा हूं। जल्दी से आंसर करो इसका। 74 का डी, 74 का डी, 74 का सी, 75 का सी, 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 सी। ओके, इसको तो कोई भी बता देगा भाई। उत्तर प्रदेश, ठीक है, 403 प्लस 1 का आंकड़ा आपने देखने को मिलता है। भारत ने किस देश से पंचवर्षीय योजना उधार ली है? यूएस, अरे यूएसए मानना इसको, नहीं नहीं यूएस यू तो ठीक है, एक मिनट भाई, यूएसएसआर, यूएसए, यूके या आयरलैंड? फटाफट आंसर करो। एक चीज, मैं एक चीज देख लेता हूं इतने, यहां पर अभी टेक्निकल टीम है नहीं तो ये गेट खुला छोड़ गए, चल भी यार अभी लगाते हैं। चलिए चले भाई, बहुत बढ़िया। यूएसए, यूएसए, यूएसए। देखो भाई क्या बता रहे, भारत ने किस देश से पंचवर्षीय योजना का उधार ली है? क्वेश्चन ये था, आंसर कर दिया आपने। हाँ हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। देखो जो लोग आंसर कर रहे हैं ना यूएसए, उनका आंसर गलत है। आंसर होगा यूएसएसआर। क्या होगा आंसर? यूएसएसआर। अब यूएसएसआर का क्या मतलब होता है? Can you tell me the full form of USSR? ठीक है, यूनियन सोवियत, यूनियन सोवियत यानी ये माना जाता है किसके लिए? सोवियत संघ के लिए, सोवियत संघ के लिए माना जाता है, सोवियत संघ के लिए इसको माना जाता है। और यहीं से हमारी पंचवर्षीय योजना ली गई है। पहली पंचवर्षीय योजना 1951 में हुई थी, ठीक है, पहली पंचवर्षीय योजना।
जम्मू और कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा प्रदान करने वाला लेख कौन सा है? बताओ। अनुच्छेद 121, अनुच्छेद 200, अरे भैया चलो मैं, मुझे समझ में नहीं आ रही है। अनुच्छेद 121, अनुच्छेद 274, अनुच्छेद 370, अनुच्छेद 390। बताओ भाई जल्दी, क्या होगा इसका राइट आंसर? नहीं, इसका नहीं है, इसका है जो मैंने आपको बताया ना, यूनियन सोवियत, यूनियन सोवियत और सोशलिस्ट, सोशलिस्ट रिकंसिलिएशन ऐसा कुछ करके था, मैं मेरे दिमाग से निकल रहा है, मैं आपको बता दूंगा। शायद वो रिपब्लिक होगा, रिपब्लिक से है क्योंकि देश के उससे लगा जा रहा है। बिल्कुल बहुत बढ़िया, 370 धारा खत्म करिए मोदी जी ने। ठीक है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय नागरिकों को समानता का अधिकार प्रदान करता है? इट्स वेरी इजी क्वेश्चन, आप लोगों को मैंने बताया था। ठीक है, बताइए संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय नागरिकों को समानता का अधिकार देता है? तो समानता का अधिकार देता है 14। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश, मुख्यमंत्री या राज्यपाल? राष्ट्रीय लोक सेवा आयोग, राष्ट्रीय लोक सेवा आयोग जैसे आपका उत्तर प्रदेश का यूपीपीसीएस, मध्य प्रदेश का मतलब एमपीपी पीएससी उसको बोला जाता है, तो उसके, उसको मतलब कौन है उसको नियुक्त करता है ये आपको बताना है। आपके सामने दिया हुआ है, जल्दी से फटाफट इसका आंसर करें। 79 का ए। भाई सुनो सुमन दुबे जी, आपने बताया 79 का ए। अगर राज्य में भी राष्ट्रपति काम करेगा तो फिर राज्यपाल क्या घुइयां छीनने के लिए रखा है? नहीं, राष्ट्र, राज्य में राष्ट्रपति का काम जो करेगा वो राज्यपाल करेगा, तो इसका जो आंसर होगा वो राज्यपाल होगा। बड़े आगे, भारत और चीन के बीच वर्ष में पंचशील संधि पर हस्ताक्षरित किए गए थे, बताओ भाई। अरे उन्नीस सौ, अरे यार, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ अड़तालीस या उन्नीस सौ चौसठ, बताओ भाई। हिंदी वाले शब्द ना बड़े डिस्टर्ब करते हैं और बहुत परेशान करते हैं। चलिए, भारत और चीन के बीच पंचशील संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ चौसठ। भारत और चीन की बात करूं दोस्तों तो भारत और चीन के मध्य उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हो चुका है। भारत और चीन की सीमा को मैकमोहन रेखा के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है, जिसका निर्धारण करा था किसने? हेनरी मैकमोहन ने। कहां से ली गई है? अरुणाचल प्रदेश से खींची गई है, अरुणाचल प्रदेश से। यहां कौन सी सेना काम करती है? आपकी आईटीबीपी काम करती है, ठीक है। इसके किस क्षेत्र में है आपका? तिब्बत। तिब्बत के लिए उन्नीस सौ बासठ में जो युद्ध हुआ था उसके लिए एक मूवी बनी है हकीकत। चलिए बड़े आगे, तो आंसर होगा आपका उन्नीस सौ चौवन। क्या भैया? उन्नीस सौ चौवन, डी नहीं है। गुट निरपेक्ष शब्द का प्रतिपादन किसने किया? गुट निरपेक्ष शब्द, देखो गुट निरपेक्ष शब्द का क्या शाब्दिक अर्थ होता है यह आपको पता होगा जब प्रस्तावना आपने पढ़ी होगी। जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, मोरारजी देसाई, महात्मा गांधी। गुट निरपेक्ष शब्द का प्रतिपादन किसने किया था? जल्दी से आंसर करें। गुट निरपेक्ष शब्द मतलब गुट ना बनाए जाएं, जैसे धर्म निरपेक्ष जिसका कोई धर्म ना हो, गुट निरपेक्ष जिसका कोई गुट ना हो मतलब उसका कोई ग्रुप ना हो, ठीक है। तो किसने कहा था? हाँ, युद्ध के बाद उन्नीस सौ चौसठ में नहीं, उस संधि का उल्लंघन किया था उसने। हाँ जी, जिसने बताया पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए, सार्क का मुख्यालय कहां पर है? एक सार्क एक संगठन है, एक संगठन है, इसका मुख्यालय कहां पर है? स्टैटिक जीके, स्टैटिक जीके का एक क्वेश्चन है ये, स्टैटिक जीके का एक क्वेश्चन है, बताओ भाई जल्दी से। तो सार्क का मुख्यालय यह भी बता रहा हूं कहां पर है? नेपाल में। और नेपाल की राजधानी कहां? काठमांडू में, ठीक है। बड़े आगे चलिए, लक्षद्वीप, मिनिकाय और अमीनी द्वीपों का नाम वर्ष में संसद के एक अधिनियम द्वारा लक्षद्वीप में बदल दिया गया। मतलब कौन से वर्ष में? 1970, 1971, 1972 या 1973, किस अधिनियम के द्वारा इन सबको इकट्ठा कर एक लक्षद्वीप नाम रख दिया गया, उसका नाम आप लोगों को बताना है। जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा।
हाँ आशीष सरोज हमारे साथ जुड़े हैं और कह रहे हैं कि सर आंसर होगा सी। गोरी कुमारी जी ने बयासी का आंसर करा है सी। सुमन दुबे जी कह रही हैं ओके सर, चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड वाला ओके। तो लक्षद्वीप मिनिकाय और अमीनी द्वीप को एक लक्षद्वीप द्वीप समूह के नाम से पुकारा गया था 1973 में। कब भाई? 1973 में। 1971 में बांग्लादेश बनता है, 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध होता है, ठीक है। चलिए, भारतीय संविधान का मुख्य वास्तुकार किसे माना जाता है? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, बी आर अंबेडकर या वल्लभ भाई पटेल। भारतीय संविधान का मुख्य वास्तुकार किसको माना जाता है ये आपको बताना है। भारतीय संविधान का मुख्य वास्तुकार Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, B R Ambedkar, Vallabh Bhai Patel. नहीं, उन्नीस सौ चौवन नहीं है। अगर मैं उस वाले में बात करूं तो भारतीय संविधान का मुख्य वास्तुकार किसे माना जाता है भाई? Doctor B R Ambedkar ji को, ठीक है। चलिए, संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? संसद का संयुक्त सत्र बुलाया जा सकता है और उसकी अध्यक्षता की जा सकती है किसके द्वारा? लोकसभा अध्यक्ष द्वारा, लोकसभा के उपाध्यक्ष द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा या उपराष्ट्रपति द्वारा। जल्दी से आंसर करो भाई। बिल्कुल सही आंसर है आपका अंबेडकर, जिसने भी आंसर करा है बहुत बढ़िया आंसर करा है। चलें भाई, कौन संसद का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है? संसद का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है, फटाफट आंसर करिएगा। सी सी सी, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो जिन लोगों ने आंसर करा है राष्ट्रपति, उनका बिल्कुल अच्छा आंसर है, वेरी गुड। बढ़े आगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले अध्यक्ष कौन है? इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या सोनिया गांधी? सबसे लंबे समय से जो अध्यक्ष हैं, संयुक्त अधिवेशन बुलाता है। देखो, इसमें कभी-कभी आप जो लोकसभा अध्यक्ष को आंसर दे रहे हैं, लोकसभा का अध्यक्ष भी एक कारनामा कर सकता है, लेकिन जब राष्ट्रपति दिया हो तो राष्ट्रपति इसमें सर्वोपरि होता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले अध्यक्ष कौन है? इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या Sonia Gandhi? A A A B B B, बहुत बढ़िया। तो इंदिरा गांधी नहीं है भाई, वर्तमान में देखो सोनिया गांधी जी हैं, बहुत समय से बहुत समय से कांग्रेस की अध्यक्षता कर रही हैं, लगभग बीस साल हो चुके हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? अब्दुल अबुल कलाम आजादी, बदरुद्दीन तैयब तैयब जी, सैयद हसन इमाम या उपरोक्त में से कोई नहीं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन हुआ करते थे, उसका नाम आप लोगों को बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो है, लेकिन उनका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है सोनिया गांधी जी ने। समय को देखो, ठीक है, इसका आंसर करो फटाफट। सी आंसर, बहुत बढ़िया। जो लोग कह रहे हैं सैयद हसन इमाम, तो वो आंसर गलत है। आंसर है बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी। अब मैं भी थोड़ा सा, क्योंकि लगातार सुबह से क्लास ले रहा हूं, एनर्जी लेवल डाउन है थोड़ा सा, अब कोशिश करेंगे इसकी समाप्ति पर जल्दी ही। भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो भाषा के आधार पर सबसे पहला राज्य जो बना था बच्चों, वो बना था आपका आंध्र प्रदेश। पोटी रामल्लू भूख हड़ताल पर बैठे थे, उनकी मृत्यु हो जाती है, तब कांग्रेस सरकार द्वारा इनको प्रस्ताव लाकर आंध्र प्रदेश को भाषा के तो आधार पर सबसे अलग कर दिया जाता है। 1975 में आपातकाल के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? जैल सिंह, वीवी गिरी, फखरुद्दीन अली अहमद या शंकर दयाल शर्मा? बताओ 1975 में जो आपका क्या लगा था, आपातकाल लगा था, उस समय पर भारत के राष्ट्रपति कौन थे? ये क्वेश्चन वैसे आपसे पैट एग्जाम में तो शायद नहीं पूछा जाए, पूछा भी जा सकता है, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, ठीक है, बताओ। शंकर दयाल शर्मा, चलिए बहुत बढ़िया। तो जो लोग आंसर करें वीवी गिरी, उनका आंसर भी गलत। जो आंसर जेल सिंह कर रहे हैं उनका आंसर गलत। शंकर दयाल कहने वालों का भी आंसर गलत। आंसर होगा फखरुद्दीन अली अहमद, फखरुद्दीन अली अहमद। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो जिसे उपराष्ट्रपति का अधिकार प्राप्त है, तो वह कार्य करता है मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष, थल सेना प्रमुख। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त है हो जिसे राष्ट्रपति का प्राप्त वो कार्य करता है। बताओ किसको राष्ट्रपति का पद, यदि राष्ट्रपति भी ना हो और उपराष्ट्रपति भी ना हो तो उनके पद को कौन संभालेगा? मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री, लोकसभा का अध्यक्ष या थल सेना प्रमुख? बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने आया है। नहीं, अच्छा प्रधानमंत्री बताया, तो वो उस टाइम में थी, हाँ इंदिरा गांधी थी। 90 का ए, 90 का ए मुख्य न्यायाधीश, बिल्कुल सही आंसर है। जितने भी बच्चे आंसर कर रहे हैं 90 का ए बहुत करेक्ट आंसर है। चलिए, सिक्किम किस वर्ष भारत का हिस्सा बना, इसको आप लोग बताएँ। हाँ किससे? नहीं वो जा चुके हैं। हम्म अरे मेरी क्लास हो रही है, मेरी क्लास हो रही है। ठीक है ठीक, आ जाऊँगा यार जब तक, कोई नहीं, ओके हाँ ठीक है। बड़े भी आगे चलिए। सिक्किम किस वर्ष भारत का हिस्सा बना? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ पिछहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी। सारे ऑप्शन बहुत अच्छे दिए हैं। सी ऑप्शन बहुत बढ़िया। कुछ लोग कह रहे हैं सर सी होगा, कुछ लोग कह रहे हैं सर डी होगा, कुछ लोगों ने ए कह दिया, लेकिन मुझे लग रहा है कि आप लोग ना जो आंसर कर रहे हैं, आप लोगों का आंसर किसी का भी सही नहीं है। आप लोगों का आंसर किसी का भी सही नहीं है। सिक्किम किस वर्ष भारत का हिस्सा बन गया? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ पिछहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी। एक बार सोचो और सही आंसर दो। बहुत बढ़िया, सभी लोग कर रहे हैं बेस्ट आंसर, लेकिन इनमें जिन बच्चों ने करा है उन्नीस सौ सतहत्तर, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, बड़े आगे चलिए। भारतीय संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना किस अनुच्छेद के तहत की गई? अनुच्छेद 122, अनुच्छेद 178, अनुच्छेद 272, अनुच्छेद 315। भारतीय संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना, यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा, टेट एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ये पढ़कर जरूर जाना। दो एक सौ बाईस, एक सौ अठहत्तर, दो सौ बहत्तर, तीन सौ पंद्रह। जल्दी से आंसर करें इसका कौन सा। ठीक है, तो भैया यूपीएससी आयोग है, गोली चलेगी 315 की, 315 की गोली चलेगी, आंसर होगा आपका 315। ठीक है, जल्दी हम 100 क्वेश्चन की तरफ को बढ़ रहे हैं। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया? उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे। किस वर्ष राष्ट्रीय मानव अधिकार का गठन किया गया? <laughs> हाँ बिल्कुल आ जाएँगे इस 100 क्वेश्चन में से, नहीं 5 क्वेश्चन तो खैर नहीं कह सकता, पता नहीं कहां से दे दे, लेकिन ज्यादातर क्वेश्चन यहां से मिलेंगे। ठीक है, बड़े आगे इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। कुछ तो मजाक सी।
ओके भाई ये किसने दे दिया यार ग्यारह सौ तिरानवे? <laughs> कहाँ पहुँच गई? ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते जल्दी जल्दी आगे। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है एक श्वेत एक स्वायत्त सार्वजनिक निकाय, संवैधानिक निकाय, अतिरिक्त संवैधानिक निकाय या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर चौरानवे का फटाफट आप लोग आंसर दोगे जल्दी से, क्या होगा इसका राइट आंसर? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में कोई इंटरफेयर करता है? बोले गुरुजी नहीं करता, वो खुद किसी दूसरे के देश में जाकर इंटरफेयर कर सकता है। तो यह एक स्वायत्त सार्वजनिक निकाय है, इस पर कोई आपत्ति नहीं कर सकते। इसका मतलब ए ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन हो सकता है? सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या लोकसभा के सदस्य। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। हाँ, वो बाय मिस्टेक आपसे लिखा गया होगा, मैं समझ सकता हूं, ठीक है। चले, राष्ट्रीय मानवाधिकार का अध्यक्ष कौन हो सकता है भाई? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा के सदस्य, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। अरे जब मुख्य न्यायाधीश सबसे बड़ा सर्वोच्च अधिकारी हो सकता है तो इस काम को भी वो कर सकता है, ठीक है, ए ऑप्शन। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के लिए नामांकित व्यक्ति कौन है? भारत के राष्ट्रपति, भारत के उपराष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री या भारत के मुख्य न्यायाधीश। किसको भारत का नियंत्रक नियंत्रक और महालेखा परीक्षक बनाया जा सकता है? वो नामांकित किसको किया जा सकता है, उसका आपको नाम बताना है। जल्दी से बताएँ दोस्तों, क्या होगा इसका राइट आंसर। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के लिए नामांकित व्यक्ति कौन है? भारत के राष्ट्रपति, भारत के उपराष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री, भारत के मुख्य न्यायाधीश। 95 का ए, 95 का ए आप लोग आंसर कर रहे हैं, ठीक है, बहुत खूब। सुमन देवी जी कह रहे हैं सर 90 सी का, 96 का ए आंसर होगा, प्रेजेंट 90 का ए, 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 बहुत बढ़िया, ठीक है भाई। चलिए, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के लिए नामांकित व्यक्ति कौन हो सकता है? मतलब भारत के महा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसको बनाया जा सकता है? भाई उसको बनाया जा सकता है जो मुख्य न्यायाधीश रहा हो, जो मुख्य न्यायाधीश रहा हो, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। बढ़े आगे, भारत के प्रथम नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन थे? ए के चंद्र, ए के राय, एस रंगनाथन या वी नरहरि राव। जल्दी से बताओ भैया कौन थे वो सबसे पहले?
भारत के प्रथम नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन थे? सी जी, धीरे धीरे हम बढ़ रहे हैं भाई, एक बार थोड़ा सा सेशन में को जान लगाइए जिससे कि प्लेबैक बढ़ सके। चलिए, भारत के प्रथम नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन थे? A K Chandra, A K Rai, S Ranganathan, V Narahari Rao. तो वी नरहरि राव को यह सौभाग्य प्राप्त हुआ था सबसे पहला प्रथम महालेखा परीक्षक बनने का। ठीक है, बढ़े आगे। लोक लेखा समिति यानी पीएसी की अधिकतम संख्या हो सकती है 10, 12, 22 या 25। लोक लेखा समिति अधिकतम कितनी हो सकती है? ना, रंगराजन नहीं है। लोक लेखा समिति की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो मुझे भी जल्दी है, मैं आंसर बताऊंगा सीधा आपको कितनी हो सकती है, 22। ठीक है, बढ़ो आगे। लोक लेखा समिति पीएसी के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश, राज्यसभा के अध्यक्ष। ठीक है, 100 क्वेश्चन का टारगेट हम लोग बिल्कुल पूरा करने जा रहे हैं। I hope कि आप लोगों का ये 100 क्वेश्चन का सिलसिला जो मैं आपको दे रहा हूं पिटारा, ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, बढ़े आगे चलिए। तो लोकसभा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश, राज्यसभा का अध्यक्ष। तो इसमें जो आंसर होगा वो होगा ए, लोकसभा का स्पीकर। ठीक है, बढ़े आगे चलिए। आज का अपना अंतिम क्वेश्चन, भारत का 28वां राज्य कौन सा है? उत्तराखंड, गोवा, झारखंड या छत्तीसगढ़? बताओ भाई, जल्दी से बताएं। 99 का डी। ओके, देखो भाई, भारत का 28वां राज्य कौन सा बना? आंसर होगा आपका झारखंड। ठीक है, 100 क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। I hope कि आप लोगों को ये बहुत अच्छा लगा होगा। क्वेश्चन आगे भी है। संसद में धन विधेयक किसकी सिफारिश के साथ पेश किया जा सकता है? बताओ भाई, ये क्वेश्चन लाल भाव के हैं आपके लिए। संसद में धन विधेयक किसकी सिफारिश के साथ पेश किया जा सकता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष या वित्त मंत्री, किसके द्वारा पेश किया जा सकता है? आंसर होगा आपका राष्ट्रपति, राष्ट्रपति। ठीक है, चलिए, धन विधेयक की तरह विधेयक, देखो धन विधेयक की तरह विधेयक जो अन्य बातों के साथ साथ अनुच्छेद 110 के खंड एक के उपखंड से, ये मतलब पूरा डिटेल मैंने दे रखी है, उपबंध में अगर आते हैं तो उनको भैया पुनः स्थापित नहीं किया जा सकता कहीं भी, इसे भी राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही किया जाता है। भारत के उपराष्ट्रपति बनने वाले एकमात्र लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? वीवी गिरी, जैल सिंह, नीलम संजीव सिंह रेड्डी, एस राधाकृष्णन। बताओ जल्दी से क्या होगा राइट आंसर, जल्दी से आंसर करिएगा। हाँ, चले बताओ, जो निर्विरोध चुने गए थे, और निर्विरोध कौन चुने गए थे? नीलम संजीव रेड्डी। बड़े आगे। तो ये इनकी डिटेल दी हुई है, भारत के पूर्व राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति हैं जो निर्विरोध चुने गए थे और रेड्डी भारत के छठे राष्ट्रपति थे और उन्होंने 25 जुलाई 1977 को राष्ट्रपति का पदभार संभाला। रेड्डी ने दो बार राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ा था, जिसमें पहली बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा था, जबकि दूसरी बार वह निर्विरोध चुन लिए गए थे। ठीक है, चलिए, भारत में आपातकाल की स्थिति वर्ष में घोषित की गई थी। किस वर्ष? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर या उन्नीस सौ सतहत्तर? किस वर्ष आपातकाल की घोषणा की गई थी आप बताएँगे। मैंने आपको बार बार बताया था उन्नीस सौ पिछहत्तर। उन्नीस सौ पिछहत्तर कहाँ की गई थी? किस राज्य में? आंध्र प्रदेश में। चलिए, उन्नीस सौ पिछहत्तर के आपातकाल की घोषणा के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? राजीव गांधी, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई या चरण सिंह जी? बताओ भाई जल्दी। अभी किसी ने आंसर दिया था, शायद शायद सुमन ने दिया था, कोई नहीं, चलो। उन्नीस सौ पिछहत्तर के आपातकालीन की घोषणा के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो थे नहीं, थी थी कौन? इंदिरा गांधी। ठीक है, चलिए। अरे वाह, क्या बात है, ये इंदिरा गांधी जी हैं, देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री। उन्नीस सौ पिछहत्तर में भारत में आपातकाल अनुच्छेद अनुच्छेद के तहत लागू किया गया। किस अनुच्छेद के तहत आपातकाल लागू किया गया? तीन सौ पिछहत्तर, दो सौ बयालीस, तीन सौ बीस, तीन सौ बावन। आज का अपना अंतिम क्वेश्चन ये हो सकता है, फटाफट इसका आंसर करो, थोड़ा सा समय लूँगा। बड़े चलिए, तो वही उन्नीस सौ पिछहत्तर में भारत में आपातकालीन अनुच्छेद के तहत जो लगा था, आपातकाल लगता है तीन सौ बावन, राष्ट्रपति लगता है तीन सौ छप्पन, राष्ट्रपति शासन लगता है तीन सौ, ठीक है, और तीन सौ साठ लगता है वित्तीय आपात के लिए। ये राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ हैं। ठीक है दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज का सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो जून पच्चीस जून उन्नीस सौ पिछहत्तर से इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर के बीच देश में, ठीक है, इक्कीस महीने तक आपातकाल लगा था और तत्कालीन राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नेतृत्व वाली सरकार की सिफारिश पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन देश में आपातकालीन की घोषणा कर डाली थी। ठीक है, तो इसी के साथ आज का अपना हंड्रेड क्वेश्चन का टारगेट पूरा होता है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये हंड्रेड क्वेश्चन काफी लाभ देंगे। अगर आप पैट का एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं तो मुझे लगता है कि जो पाँच क्वेश्चन आपके आने वाले हैं वो कहीं ना कहीं यहीं से आपके आ सकते हैं। जब पैट पैट का आपका एग्जाम होगा तो हंड्रेड क्वेश्चन की इस सीरीज में से मैं वो क्वेश्चन आपके सामने डिस्कस करूँगा जो एग्जामिनर ने पूछेंगे, पूछे हुए होंगे, और मैं कहूँगा कि एक ही क्लास में से कितने क्वेश्चन उसमें से लगे। ठीक है, बड़े आगे चलिए, अब तो बढ़ के आप तो खैर इस क्लास को समाप्त करते हैं। मिलेंगे अगले सेशन में, कल तो शायद छुट्टी रहेगी, परसों मिलते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।